Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. वेस्टीले मेज और स्कूल ऑफ मैजिक चैप्टर 251 से 260। वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। यह पहली बार नहीं था कि स्टोर की कीमतों के कारण उनसे पूछताछ की गई थी। इससे पहले जब फीनिक्स पीक अकादमी के छात्रों ने पहली बार उनके स्टोर का दौरा करना शुरू किया तो कीमतों पर कुछ विवाद पैदा हो गया था। हालांकि उनका प्रशिक्षण फायदेमंद साबित हुआ। छात्रों ने समझा कि दी गई सेवा उच्च मूल्य की थी और कीमत बिल्कुल भी अधिक नहीं थी। लेकिन जो ग्राहक उपस्थित थे वे छात्रों की तरह तर्कसंगत नहीं थे। वर्षों तक समाज में घुलने मिलने के बाद वे परिष्कृत और विक्षिप्त हो गए थे और उन्होंने कभी भी वरुण को खुद को साबित करने का कोई मौका देने की योजना नहीं बनाई थी। शांत, वरुण चिल्लाया। वह अब अपनी सूक्ष्म शक्तियों को छिपा नहीं रहा था। जारी किया गया बल छठी श्रेणी के युद्ध पालतू योद्धा का था। उनकी प्रचंड शक्ति ने ग्राहकों को चकित कर दिया। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि यह युवा दिखने वाला लड़का इतना ताकतवर हो सकता है। निःसंदेह सभी ग्राहक निम्न श्रेणी के युद्ध योद्धा नहीं थे। कुछ छठी रैंक पर भी थे और वे एलिट लीग में अपना मौका आजमाने जा रहे थे, जबकि कई अन्य छठी रैंक के ऊपरी स्थान पर थे। सातवीं रैंक के युद्ध पालतू योद्धा अब एलिट लीग के लिए योग्य नहीं होंगे। वे केवल सुप्रीमेसी लीग में भाग ले सकते थे। छठी रैंक की ऊपरी स्थिति एलिट लीग के लिए छत थी। लाइन में सबसे आगे खड़ा एक युवक गुर्राने लगा। वह वरुण के शक्ति प्रदर्शन से बिल्कुल भी नहीं डरे। युवक ने अपना सिर उठाया ताकि वह उसकी ओर देख सके। आपको अपनी ऊंची कीमत स्पष्ट करनी चाहिए। आप अपनी सेवा हम पर थोपने वाले नहीं हैं, क्या आप हैं? वह सही है। हमें मजबूत करने की कोशिश मत करो। किसी के नेतृत्व करने से अन्य ग्राहक अपने शुरुआती झटके से उबर गए थे। अधिक से अधिक लोग दूसरे लोगों के विचारों को दोहराने लगे। वरुण ने भीड़ पर नजर डाली। उसे लोगों के चेहरों पर गुस्सा और संदेह ही नजर आ रहा था। वह समझ गया कि समझाने से काम नहीं चलेगा और वह किसी भी तरह समझाने के मूड में नहीं था। उसने अपना हाथ लहराया और ठेके की जगह खोल दी। बाहर आओ। वाह! अंदर से आग की तेज लपटें उठीं। स्टोर के अंदर का तापमान नाटकीय रूप से बढ़ रहा था। ठेके वाली जगह से एक के बाद एक आग की लपटें उठती रहीं। इसके साथ ही कुछ सांस लेने की आवाजें भी थीं जो लोगों के कानों में गूंजती रहीं। ग्राहकों को लगा कि घबराहट के कारण उनका हृदय रुक रहा है। तांग रुयान दर्शक के रूप में भीड़ के पास खड़ा था। अचानक उसे देखने का मौका मिल गया। उसने डर के मारे अपनी आंखें झुका लीं। ये एहसास, क्या ये गर्जन? एक धीमी और गहरी आवाज सुनाई दी। वह एक ड्रैगन की दहाड़ थी। ड्रैगन के लिए दहाड़ अनोखी थी। आवाज ज्यादा नहीं थी, लेकिन एकदम सन्नाटा छा गया था। कई लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। एक विशाल अजगर का सिर अनुबंध स्थान से बाहर निकलने वाली पहली चीज थी। बीच बीच में गहरे लाल रंग की लपटें ड्रैगन के सिर पर भयंकर रूप से जल रही थीं। वह इन्फर्नो ड्रैगन फायर था, जिसके बारे में कहा जाता था कि यह नरक में जन्मी बुरी लपटें थीं।
धीरे धीरे इन्फर्नो ड्रैगन ने खुद को पूरी तरह से प्रकट कर दिया, इसकी शक्तिशाली संरचना और इसके भयानक ड्रैगन स्केल। इन्फर्नो ड्रैगन जनता को देखते हुए स्टोर के फर्श पर उतरा। स्टोर को संशोधित करने के बाद छत को एक दर्जन मीटर ऊंचा कर दिया गया, जो कि इन्फर्नो ड्रैगन को रखने के लिए पर्याप्त था, जो दस मीटर से अधिक लंबा था। सन्नाटा छा गया। कोई जरा भी आवाज नहीं कर रहा था। हर कोई इस इन्फर्नो ड्रैगन को खुले मुंह और खाली दिमाग से देख रहा था। वह था इन्फर्नो ड्रैगन। दुनिया भर में इन्फर्नो ड्रैगन शीर्ष तीन सबसे शक्तिशाली ड्रैगन में से एक था। एक इन्फर्नो ड्रैगन वास्तव में वही था। इन्फर्नो ड्रैगन की बुरी ऊर्जा और खून की तीखी गंध पूरे स्थान पर फैली हुई थी। सभी को लगा कि वे जोर जोर से सांस भी नहीं ले पा रहे हैं। भयानक इन्फर्नो ड्रैगन उनके इतने करीब था कि उन्हें लगा कि वे मौत के सामने खड़े हैं। कितना भयानक! इससे भी अधिक भयावह बात यह थी कि इस पालतू जानवर को उस युवा स्टोर मालिक ने बुलाया था। अजगर उसका पालतू था। वह युवक जो वरुण को हिकारत से देख रहा था, उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। वह इन्फर्नो ड्रैगन को इतनी जोर से देख रहा था कि उसकी आंखें लगभग बाहर आ गईं। वह एक वयस्क इन्फर्नो ड्रैगन था जो सातवीं श्रेणी के सभी पालतू जानवरों में अधिपति था। इन्फर्नो ड्रैगन उसे एक ही चाल से मार सकता था। युवक को स्टोर मालिक को कम आंकने का पछतावा हुआ। उसने सोचा कि स्टोर का मालिक केवल छठी रैंक के निचले स्थान पर था, जबकि वह ऊपरी स्थान पर था। दरअसल अगर वे इच्छुक होते तो पहले ही सातवीं रैंक पर पहुंच गए होते। हालांकि यदि वह सफल हो गया तो वह एलिट लीग में भाग नहीं ले पाएगा। इसलिए वह जानबूझकर अपनी ताकत छठे पायदान पर बनाए हुए थे। बेशक भले ही वह सातवीं रैंक पर थे, फिर भी इन्फर्नो ड्रैगन के सामने उनके पास कोई मौका नहीं था। यह अकल्पनीय था कि वहां दुर्लभ से दुर्लभ ड्रैगन पाया जाए। इसका स्वामी कौन था? इसका स्वामी किस प्रकार के परिवार से था? पूर्ण मौन को देखकर वरुण को पता चल गया कि उसने वांछित प्रभाव प्राप्त कर लिया है। यह विचार करते हुए कि यह फिर से हो सकता है, वरुण के मन में एक विचार आया। उन्होंने इन्फर्नो ड्रैगन से कहा कि वह अपनी ताकत को थोड़ा कम करे और दरवाजे पर जाए, सिर्फ इसलिए ताकि इन्फर्नो ड्रैगन उसके दरवाजे पर नजर रख सके और कुछ नहीं। दरवाजे के पास इन्फर्नो ड्रैगन एक ही समय में निवारण और संवर्धन का एक रूप था। वरुण ने इस बारे में नहीं सोचा था, क्योंकि उनके लिए इन्फर्नो ड्रैगन उनका बैकअप पालतू जानवर है। उनकी वास्तविक मुख्य शक्ति लिटिल स्केलेटन थी। इस प्रकार वह इन्फर्नो ड्रैगन को हमेशा हल्के में लेता रहा है। लेकिन उन्हें यह स्वीकार करना पड़ा कि बाहरी लोगों के लिए इन्फर्नो ड्रैगन लिटिल स्केलेटन से अधिक डराने वाला था। आखिरकार यह तथ्य सार्वजनिक ज्ञान था कि इन्फर्नो ड्रैगन सबसे शक्तिशाली ड्रैगन में से एक था। टकराना, टकराना। इन्फर्नो ड्रैगन दरवाजे की ओर बढ़ा। काउंटर पर जमा हुए ग्राहक डर के मारे तुरंत किनारे हट गए। कुछ लोग यह सोचकर सीधे दुकान से बाहर भाग गए कि अजगर उन पर हमला करने वाला है।
भारी सांस लेते हुए इन्फर्नो ड्रैगन उस रास्ते से होते हुए दरवाजे तक गया जिसे लोगों ने साफ किया था। वरुण के निर्देशों के तहत इन्फर्नो ड्रैगन दरवाजे के पास खड़ा हो गया, लेकिन वह दो ड्रैगन मूर्तियों से कुछ कदम की दूरी पर रहा। इन्फर्नो ड्रैगन दरवाजे के पास बैठ गया और उसने कभी कोई और कदम नहीं उठाया। काफी देर बाद आखिरकार स्टोर में मौजूद ग्राहक वापस होश में आए। उन्हें अपनी सांसें ऐसी लगने लगी मानो कुछ मिनटों के लिए उनका दम घुट गया हो। हम यहाँ जो सेवाएं और उत्पाद प्रदान करते हैं वे फायदेमंद हैं और उनकी कीमत की तुलना में कीमत कम है। किसी को भी संदेह हो तो जाने का स्वागत है। जो कोई भी यहाँ हंगामा करता रहेगा उसे स्टोर से निकाल दिया जाएगा और हमेशा के लिए ब्लैकलिस्ट में डाल दिया जाएगा, वरुण ने शांति से घोषणा की। सभी लोग आश्चर्य से एक दूसरे की ओर देखने लगे। अजगर अभी भी वहां दरवाजे के पास था। इन्फर्नो ड्रैगन नकली नहीं हो सकता था। स्टोर का मालिक इस अजगर को अपने पालतू जानवर के रूप में पाकर कितना अद्भुत था। यह पूरे लोंगजियांग बेस सिटी में एकमात्र इन्फर्नो ड्रैगन था। यहां तक कि पूरे महाद्वीप में इन्फर्नो ड्रैगन की संख्या सीमित थी। वे आमतौर पर कभी पालतू जानवर नहीं देखे गए। कुछ ग्राहकों की उम्मीदें बढ़ रही थीं। उनकी आंखें उत्साह से चमक उठीं और वे सेवाओं को आजमाने के लिए इंतजार नहीं कर सके। एक स्टोर मालिक जिसके पास इन्फर्नो ड्रैगन था, वह पैसे की चाहत वाला व्यक्ति नहीं था। इस बात का सवाल है कि इस स्टोर के मालिक ने अपना स्टोर समृद्ध ऊपरी शहरी क्षेत्र के बजाय इस झुग्गी झोपड़ी में क्यों चलाना चुना। खैर, उन बड़े शॉट्स में अद्वितीय व्यक्तित्व थे। आप इसके बारे में क्या कर सकते हैं? पहले से उग्रनाटा और मोटा आदमी कांप रहा था और एक शब्द भी बोलने में असमर्थ था। जैसे ही इन्फर्नो ड्रैगन बाहर आया, उसने सोचा कि ड्रैगन उसे जिंदा खाने वाला है और तब से वह एक इंच भी आगे नहीं बढ़ पाया। बेशक इन्फर्नो ड्रैगन ने उसे नहीं खाया। वह अभी भी जीवित था। उसे लगा कि वह एक भाग्यशाली व्यक्ति है जो प्रलय से बच गया। ठंडे पसीने से उसके कपड़े भीग गए थे। उसने अपना पसीना पोंछा, घबराकर वरुण से माफी मांगी और जल्दी से चला गया। वह एक सेकंड और रुकने से डरता था। प्रशिक्षण के संबंध में उसे वरुण की बात पर यकीन हो गया। बात सिर्फ इतनी थी कि वह एक लाख प्रशिक्षण शुल्क वहन नहीं कर सकता था। यदि उसके पास इतना पैसा होता तो वह जाकर एक बेहतर पालतू जानवर खरीद लेता। छोटा और मोटा आदमी दरवाजे पर पहुंचा। उसने इन्फर्नो ड्रैगन पर एक और नजर डाली और ऐसे भागा मानो अपनी जान बचाकर भाग रहा हो। वह आदमी अब वरुण की चिंता का विषय नहीं था। उन्होंने तांग रुयान को बुलाया और उसे स्टोर में व्यवस्था बनाए रखने के लिए कहा। तांग रुयान अपने आश्चर्य से उबर चुकी थी। उसके चेहरे पर परेशानी झलक रही थी। रहस्यमय क्षेत्र में वापस आकर उसे एहसास हुआ कि वरुण के पास मजबूत शक्तियां हैं। इस दिन उसे निराशा हुई। उसने एक बार फिर उसकी ताकत का सबूत देखा। उसे यकीन था कि वह अपने से ताकतवर साथियों को एक हाथ से गिन सकती है। वरुण उन चंद लोगों में से एक थे। वह कितना सनकी है।
तांग रुयान ने बड़बड़ाया। वह सोच रही थी कि अगर वह अपने परिवार के पास वापस लौटने में सक्षम होगी तो उसे वरुण पर काबू पाने के लिए अपने वरिष्ठों से मदद मांगनी होगी। इसके अलावा उसे उसकी पृष्ठभूमि की जांच भी करनी पड़ी। उसे उसके संभावित संबंधों पर विचार करना था। निवारक इन्फर्नो ड्रैगन के लिए धन्यवाद, स्टोर में ऑर्डर तुरंत बहाल हो गया। सभी लोग लाइन में खड़े थे। कोई बहस नहीं कर रहा था या सवाल नहीं पूछ रहा था। किसी का मानना था कि इन्फर्नो ड्रैगन इस बात का प्रमाण है कि वरुण स्वयं भी डराने वाला था। कुछ लोग उसे विस्मय और सम्मान से रखने लगे। आखिरकार वरुण ड्रैगन का स्वामी था। कई ग्राहक रुके रहे जबकि काफी संख्या में लोग चले गए। ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि उन्हें अभी भी कीमत पर संदेह था, वे इसे वहन नहीं कर सकते थे। आखिरकार अधिकांश ग्राहक स्टोर की जांच करने के लिए ही आए थे। निर्धारित कीमतें जाहिर तौर पर उनकी पहुंच से बाहर थीं। म्यू शुआंगवान के कुछ प्रशंसक भी निराश होकर चले गए। वे अभी भी छोटे थे और उन्हें जीने के लिए अपने माता पिता पर निर्भर रहना पड़ता था। यदि कीमत सैकड़ों या हजारों में होती तो वे अपनी बचाई हुई पॉकेट मनी से सेवा का खर्च उठा सकते थे। लेकिन अधिकांश वयस्कों के लिए एक लाख की कीमत बहुत अधिक थी। वरुण को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ा कि कई लोग निकल गए थे। उनका मानना था कि जब स्टोर का नाम सामने आएगा तो कम संपन्न ग्राहक भी पैसे बचाकर उनके पास आएंगे। यार, मैं सामान्य प्रशिक्षण लूंगा जिसमें एक लाख का खर्च आएगा। मेरे पास एक पेशेवर होगा। सर, क्या आप आश्वस्त हैं कि मैं शीर्ष एक सौ में पहुंच सकता हूं? ग्राहक एक एक करके वरुण के पास पहुंचे, सेवाओं के बारे में पूछा और अपने बिलों का भुगतान किया। इन्फर्नो ड्रैगन के साथ किसी भी ग्राहक की अब इस युवक को कम आंकने की हिम्मत नहीं हुई। प्रश्न पूछते समय भी वे काफी सावधानी बरत रहे थे। किसी ने मोटा हिसाब लगाया। यह युवा स्टोर मालिक लॉन्गजियांग बेस सिटी के एलीट लीग में असाधारण प्रतिभा दिखा सकता है और अकेले इन्फर्नो ड्रैगन के साथ शीर्ष एक सौ में स्थान बना सकता है। उन्हें टॉप दस में जगह बनाने का मौका भी मिल सकता है। वरुण युवा थे, जिसका मतलब था कि उनका भविष्य आशाजनक था। वह एक ऐसी प्रतिभा थी जिसे किसी को भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। दुकान अच्छी स्थिति में रही। अधिकांश ग्राहक सामान्य प्रशिक्षण को चुन रहे थे। आखिरकार करोड़ों की संपत्ति वाले परिवार से आने वाले लोग भी आसानी से दस लाख का खर्च वहन नहीं कर सकते। उस धनराशि को खर्च करने के लिए विवेकपूर्ण विचार विमर्श की आवश्यकता थी। वरुण को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ा। व्यावसायिक प्रशिक्षण से उन्हें अधिक पैसा कमाने में मदद मिली, लेकिन यह थका देने वाला भी था। डमी सामान्य प्रशिक्षण को संभालने में सक्षम थी, लेकिन प्रोफेशनल ट्रेनिंग के लिए उन्हें खुद ही जिम्मेदारी संभालनी होगी। लेन देन पूरा करने के बाद ग्राहक एक एक करके चले गए। जब ग्राहक दरवाजे के पास से गुजरते थे और सीढ़ियों के पास गहरी नींद में सो रहे इन्फर्नो ड्रैगन को देखते थे, तब भी वे डर से कांप जाते थे। उन्होंने सीढ़ी के दूसरी ओर जाने का फैसला किया, कहीं ऐसा न हो कि वे इस जानवर को जगा दें। सुलिंग्यू अपने शिक्षक वू गुआनशेंग के साथ स्टोर की ओर जा रही थी। उसे पता चल गया था कि यह वह दिन है जब स्टोर प्रमोशन से फिर से खुलने वाला था। उसने कभी नहीं सोचा था कि वरुण म्यू शुआंगवान जैसी हस्ती को आमंत्रित कर सकता है।
उसके पिछले जीवन ने उसके दृष्टिकोण को सीमित कर दिया था। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे रातों रात उनका परिवार अपने पिछले औसत जीवन से सीधे अमीर बनने की ओर आगे बढ़ गया है। उसे यह बदलाव अवास्तविक लगा। जब वो गुआनशेंग सुलिंग्यू के पीछे पीछे दुकान तक गया और दरवाजे पर इन्फर्नो ड्रैगन को देखा तो वह डर गया। उसने सुनहरे बालों वाली लड़की द्वारा प्रदर्शित भयानक शक्ति देखी थी। उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि वह दुकान पर एकमात्र निवारक शक्ति नहीं थी। यह इन्फर्नो ड्रैगन भी था। ड्रैगन का अस्तित्व एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा जितना आश्चर्यजनक नहीं था। फिर भी यह एक दुर्लभ दृश्य था। वो गुआनशेंग वरुण और उसके संपर्कों से और अधिक डरने लगा था। वे स्टोर में गए और देखा कि कैसे हर कोई ठीक से कतार में खड़ा था, जो सुलिंग्यू के लिए कोई आश्चर्य की बात नहीं थी। जब भी दुकान पैक होती, ग्राहकों को लाइन में इंतजार करना पड़ता। हमेशा ऐसा ही किया जाता था। हाँ, आप यहाँ हैं। तांग रुयान ग्राहकों का स्वागत करने के लिए तैयार थी जब उसने लोगों को अंदर आते देखा। जब उसने दो लोगों को अंदर आते देखा तो चौंक कर अपने कदम रोक दिए। मास्टर वू गुआनशेंग। वह चौंक पड़ी। इस मास्टर को वहां देखना अप्रत्याशित था। वह वू गुआनशेंग से रहस्यमय क्षेत्र में मिली थी और कुछ पारिवारिक बैठकों में भाग लेने के दौरान उसने उसके बारे में सुना था। वो गुआनशेंग चरम पर एक नामित युद्ध पालतू योद्धा था। वह वेनेरेबल द ब्लेड से अधिक उम्र का और कम होनहार था। फिर भी वो गुआनशेंग एक शक्तिशाली योद्धा था जिसकी लोग उपेक्षा नहीं कर सकते थे। वह यहाँ क्यों आएगा? एक सेकंड की स्तब्धता के बाद तांग रुयान अपने होश में वापस आई, उसकी आंखें आंसुओं से चमक रही थीं। अंततः एक वीआईपी। अन्य ग्राहक चमगादड़ों की तरह अंधे थे, उनमें से कोई भी उसे पहचान नहीं सका। उसका दृढ़ विश्वास था कि वो गुआनशेंग को उसे जानना होगा। मास्टर वू तांग रुयान तेजी से आगे बढ़ा। वो गुआनशेंग ने आश्चर्यचकित होकर देखा। उसने उसे तुरंत पहचान लिया। क्या वह तांग परिवार की भावी पारिवारिक मुखिया नहीं थी? उसने एक बार और नजर डाली और आश्चर्य बढ़ गया। तांग रुयान ने जिस तरह से कपड़े पहने थे, उसने वर्दी पहनी हुई थी। वो गुआनशेंग अभी भी भ्रमित था। पहली बात जो उसके दिमाग में आई वह यह थी कि शायद वरुण और टैंग परिवार किसी तरह से संबंधित थे। हो सकता है वरुण या उसके मजबूत संबंध ही टैंग परिवार का समर्थन कर रहे हों। यदि ऐसा होता तो यह टैंग परिवार परिष्कृत होता। जब वो गुआनशेंग का दिमाग घूम रहा था, तांग रुयान ने आतिथ्य के साथ उसका स्वागत किया। मास्टर वो, आप कैसे हैं? मेरे पिता आपसे मिलने के लिए उत्सुक हैं। अच्छा अच्छा, वो गुआनशेंग ने अपने विचारों की श्रृंखला रोक दी। उसने तांग रुयान को विनम्रता से उत्तर दिया क्योंकि वह जानता था कि वह उसका अपमान नहीं कर सकता। वो गुआनशेंग के साथ तांग रुयान की वह पहली बातचीत थी। वह नहीं जानती थी कि वह इतना मिलनसार हो सकता है। राहत महसूस करते हुए तांग रुयान ने मुस्कुराते हुए कहा, मास्टर वू, मैं वर्तमान में यहाँ काम कर रहा हूँ, इसलिए मैं अपने पिता को रिपोर्ट करने के लिए वापस नहीं जा सकता। कृपया मुझे माफ करें।
बिल्कुल, वो गुआनशेंग ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ लहराया। तांग रुयान ने सोचा कि वो गुआनशेंग पूछेगा कि वह वहां क्यों थी। आश्चर्य की बात है, वह बता सकती थी कि वो गुआनशेंग वहां उसकी उपस्थिति को सामान्य मानता था और उसे किसी भी प्रकार का कोई संदेह या प्रश्न नहीं था। यह उसके लिए कारावास का संकेत देने के लिए अनुकूल नहीं था। वह घबरा गई और निर्णय ले लिया। वरुण को पता चलने का जोखिम उठाते हुए उसने वू गुआनशेंग को एक आध्यात्मिक संदेश भेजा, मास्टर वू, मुझे इस दुष्ट आदमी ने मेरी इच्छा के विरुद्ध यहाँ बंधक बनाकर रखा है। आपको मुझे रखना चाहिए। या क्या आप मेरे लिए टैंग परिवार को सूचित कर सकते हैं? आपकी मदद के लिए आपकी सराहना की जाती है। तांग रुयान के आध्यात्मिक संदेश ने वू गुआनशेंग को चौंका दिया और उसका मदद मांगना एक झटके के रूप में आया। आयोजित उसकी इच्छा के विरुद्ध। वो गुआनशेंग तुरंत समझ गया कि क्या हुआ और उस रहस्योद्घाटन ने उसे आश्चर्यचकित कर दिया। कहने का तात्पर्य यह था कि भविष्य के टैंग परिवार के मुखिया पर वरुण ने कब्जा कर लिया था, है ना? वो गुआनशेंग का मुंह हिल गया। उसने वरुण की ताकत और उस भयानक सुनहरे बालों वाली लड़की के बारे में सोचा। वरुण कितने बोल्ड थे। उसने इस तांग रुयान का अपहरण कर लिया था। क्या उसे डर नहीं था कि तांग परिवार बदला लेगा? लेकिन वो गुआनशेंग समझ गया कि वरुण डरता नहीं था, यह देखते हुए कि वह सुनहरे बालों वाली लड़की कितनी शक्तिशाली थी। उस लड़की की मौजूदगी में तांग परिवार की बदला लेने की जो भी योजना थी, उसका कोई फायदा नहीं होगा। तांग रुयान और वरुण के बीच रिश्ते की सच्चाई जानने के बाद वो गुआनशेंग ने खुद को शांत किया। मुझे खेद है, मैं मदद के लिए कुछ नहीं कर सकता। ऐसा कहने के साथ वह तांग रुयान के पास से दुकान में चला गया और वरुण की ओर हाथ हिलाया। श्री सु नमस्ते। नमस्ते। वरुण ने एक संक्षिप्त नजर डाली और अपने ग्राहकों की देखभाल करने के लिए वापस चला गया। तांग रुयान अभी भी स्तब्ध था। क्या बकवास! यह वो गुआनशेंग स्पष्ट रूप से वरुण के साथ था और अपने दुश्मन के दोस्त से मदद मांग रही थी। उसे एक साथ शर्म, गुस्सा और सदमा महसूस हुआ। उसे कभी पता नहीं चला कि वरुण और वो गुआनशेंग एक दूसरे को जानते हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वरुण न तो उसे बेनकाब करने से डरता था और न ही टैंग परिवार के संभावित प्रतिशोध से। तांग रुयान का चेहरा बदल गया। वह सोच रही थी कि क्या उसे इस बात को भूल जाना चाहिए कि वरुण ने उसका अपहरण कर लिया है। अगर उसे जाने देना है तो उसे यह बात गोपनीय रखनी होगी। अगर यह बात फैल गई कि उसे वहां रखा गया है तो वह टैंग परिवार को पूरी तरह से अपमानित करेगी। सुलिंग्यू ने भौहों के साथ तांग रुयान की ओर उत्सुकता से देखा। उसने एक सेकंड के लिए वरुण से अपनी नजरें हटा ली थीं और अचानक उसके स्टोर में एक और सुंदर लड़की थी। यह महिला कर्मचारी अन्य की तुलना में कम सुंदर थी, लेकिन फिर भी वह एक तरह की थी और म्यू शुआंगवान से भी अधिक सुंदर थी। वह बहुत कामुक है, सुलिंग्यू गुस्से से आग बबूला हो रही थी। अंदर जाने से पहले उसने पैर पटक दिए। वरुण ने सुलिंग्यू की ओर देखा और पूछा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? उसने व्यंग्य भरी आवाज में उत्तर दिया, मुझे आश्चर्य है कि अगर मैं कुछ और दिनों के लिए दूर रहूंगी तो स्टोर में और कौन शामिल होगा।
वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। उसे समझ नहीं आया, लेकिन वह स्पष्टीकरण मांगने के मूड में नहीं थे। घर वापस जाओ और वो गुआनशेंग के साथ अपना सबक लो। मैं तुम्हें निकट भविष्य में एक बेहतर अकादमी में भेजूंगा, वरुण ने अधीरता से उत्तर दिया। सुलिंग्यू ने जवाब दिया, वाह, क्या तुम मुझसे छुटकारा पाने की कोशिश कर रहे हो? वरुण, यह जानते हुए कि वरुण ने हान युक्सियांग की अकादमी में एक स्थान के लिए अनुरोध किया था, वो गुआनशेंग को आपातकाल की भावना महसूस हुई। यदि वह भविष्य में वहां गई तो उसके लिए उसे पढ़ाना बहुत कठिन हो जाएगा। आखिरकार अकादमी के पाठों में सुलिंग्यू का अधिकांश समय लगेगा। मेरी नजरों से दूर रहो, मेरे व्यापार करने के रास्ते में मत आओ, वरुण चिल्लाया। वह सुलिंग्यू के साथ अधिक समय बर्बाद नहीं करना चाहता था। सुलिंग्यू ने खर्राटा लिया और लाउंज में कुर्सी पर बैठने चली गई। वो गुआनशेंग ने वरुण के साथ कुछ बातें की और वहां उसका पीछा किया। हम इसमें कौन सी बड़ी बात है? मैं बस मदद करने की कोशिश कर रहा था। सुलिंग्यू बैठ गई और क्रोध से भरी हुई अपनी बाहों को उसकी छाती के सामने मोड़ लिया। वो गुआनशेंग उसके बगल में बैठ गया। वह यहां व्यस्त है, हमें अभी वापस जाना कैसा रहेगा? सुलिंग्यू अपने शिक्षक का सम्मान करती थी। उसने अपना सिर हिलाया और विनम्रता से समझाया, सर, मेरे भाई की दुकान आज व्यस्त रहेगी। जब और लोग आएंगे तो मुझे उनकी मदद करने की जरूरत पड़ सकती है। क्या हम आज अपना पाठ बाद में शुरू कर सकते हैं? मुझे इतनी जल्दी बिस्तर पर जाने की जरूरत नहीं है। चूंकि उसने ऐसा कहा था, वो गुआनशेंग के पास सहमत होने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं था। वरुण की बहन होने के नाते वह ऐसी इंसान नहीं थी जिसे नाराज किया जा सके। सुलिंग्यू ने अपना फोन निकाला और समाचार ब्राउज किया। कभी कभी वह जोआना और तांग रुयान की ओर तिरछी नजर से देखती थी, यह देखने के लिए कि क्या वे ऐसे सुस्त हो रहे थे मानो वह वहां की बॉस हो। अचानक एक खबर सामने आई। पिक्सी शीर्ष पचास। उसने उनके स्टोर का नाम और दूसरे बड़े स्टोर का नाम देखा। तुरंत उसने समाचार पढ़ने के लिए क्लिक किया। पढ़ना समाप्त करने के बाद उसके भाव बदल गए। म्यू की एजेंसी, सबसे ऊपर की मंजिल। हमें अभी पता चला है कि प्राइमो ने नए लाभों के साथ एक नई पहल शुरू की है और एवरिल को उनका प्रवक्ता बनाया है। यहाँ उनकी योजना है। नजर रखना। न्यू एजेंसी के अध्यक्ष अपने कार्यालय में अपनी घूमने वाली कुर्सी पर बैठे थे। उन्होंने फाइल म्यू शुआंगवान को सौंप दी। म्यू की एजेंसी का अध्यक्ष स्वाभाविक रूप से म्यू परिवार से था। उन्हें म्यू शुआंगवान के चचेरे भाई के रूप में गिना जा सकता है। म्यू शुआंगवान ने एवरिल का नाम सुनकर भौहें चढ़ा दी। एवरिल शक्तिशाली प्रभाव वाला एक अंतर्राष्ट्रीय सितारा था। प्राइमो ने एवरिल को अपने लिए विज्ञापन देने के लिए आमंत्रित करने के लिए काफी प्रयास किए होंगे। म्यू शुआंगवान ने फाइल उठाई। कुछ नजरों के बाद उसके भाव बदल गए। पंद्रह प्रतिशत की छूट। मास्टर ट्रेनर की सेवा चुनने वाले किसी भी व्यक्ति को एलिट लीग के शीर्ष पचास में स्थान की गारंटी दी जा सकती है।
म्यू शुआंगवान चौंका। प्राइमो उदार प्रोत्साहन की पेशकश कर रहा था। छूट के अलावा प्राइमो ने शीर्ष पचास में स्थान देने का वादा किया। जिस स्टोर का वह प्रतिनिधित्व करती थी, उसके फायदों के बारे में वह किसी से भी बेहतर जानती थी। स्टोर के विक्रय बिंदुओं में से एक यह था कि उन्होंने पेशेवर प्रशिक्षण चुनने वाले किसी भी व्यक्ति को शीर्ष एक सौ में स्थान देने का वादा किया था। हालाँकि प्राइमो उसी विक्रय बिंदु का उपयोग कर रहा था और उन्होंने इसे एक कदम आगे बढ़ाया, शीर्ष पचास में तत्काल प्रवेश। इस प्रकार पिक्सी पेट स्टोर का एकमात्र आकर्षक बिंदु उसकी प्रतिष्ठा होगी। ऐसा कहा जा रहा है कि म्यू शुआंगवान अच्छी तरह से जानती थी कि जहाँ वह वरुण के स्टोर को पैसा कमाने में मदद कर सकती है, वहीं वरुण को अपनी ताकत का फायदा उठाना होगा। आखिरकार ग्राहक मूर्ख नहीं थे। वे इतने क्रोधी नहीं होंगे कि सिर्फ एक सेलिब्रिटी के कारण अपना पैसा वरुण के स्टोर पर फेंक दें। उनके प्रशंसक वरुण को जो आय दिला सकते थे, वह उनकी विज्ञापन फीस के दसवें हिस्से से भी कम थी। मास्टर म्यूरोंग प्राइमो का समर्थन करने वाले व्यक्ति हैं, म्यू एजेंसी के अध्यक्ष ने भौहें चढ़ाते हुए कहा, जिस स्टोर का आप प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, जैसा कि मैंने आपसे सुना है, वेनेरेबल द ब्लेड अक्सर आते रहते हैं। हालाँकि आपके पास वेनेरेबल द ब्लेड और स्टोर के बीच संबंध के बारे में ठोस जानकारी नहीं है। शायद वेनेरेबल द ब्लेड बस वहाँ से गुजर रहा था। शायद वह और दुकान का मालिक सामान्य दोस्त के अलावा कुछ नहीं है। कहें कि वेनेरेबल द ब्लेड वास्तव में स्टोर से संबंधित है। वह एक युद्ध योद्धा है, प्रशिक्षक नहीं। लोग उनका सम्मान करते हैं, लेकिन उनकी पूजा करने के लिए बहुत अधिक पैसा खर्च नहीं करते। इस नौकरी के लिए सहमत होना एक जल्दबाजी भरा निर्णय था। म्यू शुआंगवान का चेहरा धुंधला हो गया था। पूरी बातचीत के दौरान सॉन्ग लू ने अपना सिर नीचा रखा। अंदर वह लगातार फूट फूट कर रो रही थी। उसे पहले से ही इस बात का पछतावा था कि उसने म्यू शुआंगवान को उस स्टोर में पेश किया था। जब तक प्राइमो ने इस स्टोर को सर्वश्रेष्ठ बनाया, म्यू शुआंगवान का विज्ञापन उद्योग में हँसी का पात्र बन जाएगा, जो उसकी प्रतिष्ठा के लिए हानिकारक होगा। अब जाओ और स्टोर मालिक से संपर्क करो। उनसे बात करें और देखें कि वे कैसे प्रतिक्रिया देने की योजना बनाते हैं। एकमात्र काम यह था कि इस स्थिति से निपटने के लिए कुछ समाधान ढूंढे जाएँ। हाँ, सॉन्ग लू ने राहत की सांस ली और तुरंत सिर हिलाया। दुकान पर वरुण, यह बुरा है। सुलिंग्यू सोफे से उठी और तेजी से काउंटर की ओर बढ़ी। उसने ग्राहक को एक तरफ खींच लिया, अपनी सूक्ष्म शक्तियों से एक ढाल बनाई और धीमी आवाज में कहा, इसे देखो। वरुण को आश्चर्य हुआ कि कौन सी स्थिति उसे इतना चिड़चिड़ा बना सकती है। जब वह बोल रही थी तो उसने समाचार देखा। एक हाईलाइट किया गया शीर्षक अचानक उसकी नजर में आ गया। उसने पेज स्वाइप किया और वरुण ने पढ़ा, शीर्ष पचास। वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। क्या यह उनके स्टोर को निशाना बनाने की रणनीति थी? उन्होंने अभी अभी शीर्ष एक सौ में तत्काल प्रवेश की घोषणा की थी और प्राइमो ने बाद में घोषणा की कि वे आपको शीर्ष पचास में ला सकते हैं।
यह स्पष्ट रूप से उनके स्टोर के उद्देश्य से था। क्या करें? प्राइमो ऐसा कैसे कर सका? वे हमसे बहुत छोटी दुकान का व्यवसाय क्यों छीनना चाहेंगे? सुलिंग्यू क्रोधित और चिंतित दोनों थी। वह उनके पारिवारिक स्टोर से परिचित थी। हालाँकि म्यू शुआंगवान उनके प्रवक्ता थे, प्राइमो के पास उनका प्रतिनिधित्व करने के लिए एक विश्व स्तरीय सितारा भी था। इसके अलावा, सेलिब्रिटी प्रभाव के अलावा, म्यू यूनफे ने व्यक्तिगत रूप से प्राइमो के कई लाभों को मान्य किया था। वह पिछले एलीट लीग का चैंपियन था। इसके अलावा, प्राइमो लॉन्गजियांग बेस सिटी में एक समय सम्मानित स्टोर था। यहाँ तक कि शांति टाउन इलाके के लोग भी जानते थे कि प्राइमो सभी पालतू जानवरों की दुकानों में सबसे अच्छा था। कीमतें ऊँची थीं, लेकिन गुणवत्ता भी उतनी ही थी। फ़िलहाल ऐसा स्टोर वरुण के स्टोर को टक्कर दे रहा था। प्रिमो प्रसिद्ध था, इसका एक लंबा इतिहास था और इसने अनगिनत ग्राहकों को सेवा प्रदान की थी, जबकि वरुण का स्टोर इस खेल में सिर्फ़ एक हरा हाथ था। यह अंडे पर पत्थर फेंकने जैसा था। भैया, तुम्हें चिंता तो नहीं हो रही? सुलिंग्यू पागल हो रही थी जबकि वरुण शांत था। उसे इस बात पर भी आश्चर्य हुआ कि क्या वरुण का दिमाग थोड़ा मोटा है और वह समझ नहीं पा रहा है कि इस खबर का क्या मतलब है। वरुण ने खबरों से अपनी नज़रें हटा लीं। उसकी आँखों में शीतलता की चमक उभर आई। प्राइमो अपने स्टोर के सबसे आकर्षक लाभ को कुचलने का विकल्प चुन रहा था। जैसा कि लोग अक्सर कहते हैं, किसी का भाग्य काट देना उसके माता पिता को मारने के समान है। शीर्ष पचास। उसकी आँखों में ठंडक की चमक चमक उठी। चलो फिर शीर्ष दस कहते हैं। क्या वे हमें कुचलना नहीं चाहते? तो फिर आइए सुनिश्चित करें कि वे फिर कभी नहीं उठेंगे। सुलिंग्यू पूरी तरह आश्चर्यचकित थी। शीर्ष दस। यह वह एलिट लीग थी जिसके बारे में वे बात कर रहे थे। लोंगजियांग बेस सिटी के सभी युवा जो पात्र थे, प्रतियोगिता में भाग लेंगे। लोंगजियांग बेस सिटी बहुत बड़ी नहीं थी, लेकिन इसकी आबादी 10 मिलियन से अधिक थी। कम से कम 10 लाख पंजीकरण करा रहे होंगे। क्या वह शीर्ष 10 में प्रवेश की गारंटी के अवसर का दावा करेगा? शीर्ष 10 तक पहुँचने की संभावना मूलतः लाखों में एक थी। तुम अपने आप को एक साथ रखो। यदि आप यह वादा करते हैं तो आप इसे कभी वापस नहीं ले सकते। सुलिंग्यू अपने होश में वापस आ गई। उसने तुरंत उससे कुछ समझदारी भरी बातें करने की कोशिश की। वरुण ने उसके चेहरे पर चिंता देखी। अंदर उसने एक आह भरी। उसकी बहन हमेशा उसकी बात नहीं सुनती थी, लेकिन वह परिवार थी। दिन के अंत में केवल उसका परिवार ही उसकी चिंता करेगा और उसकी परवाह करेगा। उसने उसका सिर रगड़ा और कहा, मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ। जाओ और अकेले खेलो। सुलिंग्यू ने झटके से अपना सिर उसके हाथ से दूर कर दिया। वह जानती थी कि उसने फिर से उसके बाल खराब कर दिए हैं, लेकिन यह इसके बारे में चिंता करने का समय नहीं था। इतने जिद्दी मत बनो। क्या आप जानते हैं कि शीर्ष दस में से एक होने का क्या मतलब है? उन्हें आठवीं रैंक तक पहुँचना होगा या आठवीं रैंक के बराबर क्षमताएँ रखनी होंगी। आप निश्चित रूप से शीर्ष दस में जगह बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे हासिल करने में किसी और की मदद करने की कोशिश कर रहे हैं तो यह मुश्किल होगा। वहां वहां।
मैं समझता हूं, वरुण ने उसका कंधा थपथपाया, लेकिन आगे कुछ नहीं बताया। वह पीछे मुड़ा और उस ग्राहक से, जो अपना बिल चुकाने वाला था, उसे एक और सेकंड देने के लिए कहा। फिर वह एक तरफ हट गया और सोंग लू को बुलाया। बीप। कॉल जल्दी से चली गई। नमस्ते श्री सु। अच्छा, मैं बस आपको कॉल करने ही वाला था, सोंग लू ने कहा। वह अभी अभी कार्यालय से निकली थी और वर्तमान स्थिति से निपटने के तरीके पर चर्चा करने के लिए वरुण को फोन करने वाली थी। जब वरुण ने उसे बताया कि उसकी योजना क्या है, तभी वह तय कर सकी कि उन्हें इस काम पर कैसे कार्य करना चाहिए। वे सिर्फ कुछ विज्ञापनों के कारण म्यू शुआंगवान की कड़ी मेहनत से अर्जित प्रतिष्ठा को खतरे में नहीं डालना चाहते थे। म्यू शुआंगवान लोकप्रिय थीं, लेकिन उनके शत्रुओं और विरोधी प्रशंसकों में अच्छी खासी हिस्सेदारी थी। जब वह नीचे होगी तो यह उनके लिए उसे लात मारने का मौका होगा। क्या यह प्राइमो के बारे में है? वरुण ने पूछा। सोंग लू आश्चर्यचकित लग रहा था। तुम्हें पहले ही पता चल गया। अच्छा मिस्टर सु, आप क्या योजना बना रहे हैं? वरुण ने जवाब दिया, विज्ञापन एजेंसी से संपर्क करने और इसे प्राप्त करने में मेरी मदद करें। मेरा पालतू पशु स्टोर एक नया प्रचार शुरू कर रहा है। शीर्ष दस में प्रवेश की गारंटी है, लेकिन केवल पांच स्थान उपलब्ध हैं। पहले आओ पहले पाओ। मैं आपको विवरण भेजूंगा। सोंग लू को विश्वास नहीं हो रहा था कि वह क्या सुन रही है। एलिट लीग के शीर्ष दस में प्रवेश की गारंटी। सोंग लू को आश्चर्य हुआ कि क्या उसकी सुनने की शक्ति काम कर रही है। वे एलिट लीग के बारे में बात कर रहे थे, जहां अनगिनत युवा एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करेंगे। एलिट लीग पूरी दुनिया का ध्यान खींचेगी। वर्तमान चरण में यह अभी भी स्थानीय आधार शहरों में योग्यता परीक्षण था। फिर भी स्थानीय स्तर पर खड़े रहना कठिन होगा। यह लाखों लोगों के लिए एक प्रतियोगिता थी। उसने पहले ही मान लिया था कि वरुण डींगे हाँक रहा है जब उसने कहा कि वह शीर्ष एक सौ में टिकट की गारंटी दे सकता है। तभी उसने एक कदम आगे बढ़ाया और कहा कि वह शीर्ष दस में स्थान की गारंटी दे सकता है। क्या वरुण का आशय यह था कि वह यह वादा कर सकता है कि उसके पांच ग्राहक शीर्ष दस में होंगे? क्या आप अपने आप को भगवान मानते हैं? सोंग लू अपने जीवन के लिए यह स्वीकार नहीं कर सकी कि यही वह उत्तर था जो उसे मिलने वाला था। वह अपने आप में बहुत पूर्ण है। सोंग लू को उत्तर देने के लिए शब्द नहीं मिले। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या वरुण अभी भी बहुत सदमे में है। लेकिन निःसंदेह वह उससे यह नहीं पूछ सकती थी। सब कुछ कहने और करने के बाद वरुण उसका नियोक्ता था और वेनेरेबल द ब्लेड किसी तरह से उससे संबंधित हो सकता था। ठीक है मिस्टर सु, क्या आपने इसके बारे में सोचा है? सोंग लू को यह प्रश्न आवश्यक लगा। यह सब कुछ हो जाएगा। मैं आपको विवरण और नियम भेजूंगा, वरुण ने कहा और फोन रख दिया। फिर उन्होंने अपना टेक्स्ट संदेश संपादित करना शुरू किया। उन्होंने स्वाभाविक रूप से एक सचेत निर्णय लिया था, किसी आवेग के कारण नहीं। किसी को शीर्ष दस में सीट देने का वादा करना कठिन था।
हालाँकि उन्होंने इस पर गहन विचार किया था। इसीलिए उन्होंने कहा कि केवल पाँच स्थान उपलब्ध कराए जाएँगे। उनके स्टोर में प्रशिक्षण का उच्चतम स्तर पेशेवर प्रशिक्षण था। पेशेवर प्रशिक्षण के लिए वरुण किसी भी पालतू जानवर को औसत से ऊपर की योग्यता तक पहुँचने के लिए प्रशिक्षित कर सकता है, जब तक कि पालतू जानवर का वंश प्रथम श्रेणी का न हो। सामान्यतया पेशेवर प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद पालतू जानवर लगभग सातवीं रैंक तक प्रगति कर सकते हैं। ऐसी क्षमताओं के साथ शीर्ष 100 में जगह बनाना निश्चित होगा। लेकिन यह शीर्ष 10 में जगह बनाने के लिए काफी नहीं था। इसलिए अगर वरुण को अपने ग्राहकों को इसे बनाने में मदद करनी है तो उन्हें इसे अधिक गंभीरता से लेना होगा। वह अभी भी प्रोफेशनल ट्रेनिंग के साथ जाएँगे। केवल इस बार उसके पास अपने ग्राहक के पालतू जानवरों और प्रशिक्षण के समय के लिए भी आवश्यकताएँ थीं। सबसे पहले तो ग्राहक के पालतू जानवर को छठी रैंक पर होना होगा। पेशेवर प्रशिक्षण के साथ पालतू जानवर कम से कम नौवीं रैंक के बराबर ताकत से लैस होगा। इससे शीर्ष दस में जगह बनाने की संभावना लगभग 80 परसेंट तक बढ़ जाएगी। पिछले एलीट लीग के आंकड़ों को पढ़ने के बाद उन्होंने यही गणना की थी। फिर भी वह पर्याप्त नहीं था। वह जो पैकेज दे रहा था उसमें निरंतर प्रशिक्षण, पालतू भोजन और पालतू जानवरों की देखभाल शामिल थी। इस पैकेज को चुनने वाले ग्राहक को संबंधित शुल्क का भुगतान करना होगा और पूरी प्रक्रिया में उसका सहयोग करना होगा। पूरे पैकेज के साथ ग्राहक को शीर्ष दस में जगह बनाने की काफी गारंटी होगी। कुछ ऐसा था जो लोग हमेशा कहते थे। आप गलत उत्पाद खरीद सकते हैं, लेकिन बेचा गया कोई भी उत्पाद गलत नहीं होगा। ग्राहकों के लिए यह पैकेज काफी फायदेमंद होगा। वरुण के लिए यह उनके स्टोर में पालतू जानवरों के भोजन और अन्य सेवाओं को बढ़ावा देने का एक मौका था। उनके स्टोर में कीमतें सिस्टम द्वारा निर्धारित की गई थीं और उनमें बदलाव नहीं किया जा सकता था। हालाँकि यह सच है, वह पैसे कमाने के लिए हमेशा कुछ न कुछ खामियाँ ढूंढ ही लेता था। म्यू की एजेंसी के अध्यक्ष ने सोंगलू से पूछा, जो अभी अभी अपने कार्यालय लौटा था, उसने क्या कहा? सोंगलू ने अपना फोन रख दिया। वह झिझक रही थी कि क्या वह उसे वरुण द्वारा कहे गए सटीक शब्द और वह पैकेज जो वह पेश कर रहा था, बता सकती है। आखिरकार वह एक पागल की तरह लग रहा था। तुम्हें क्या चीज रोक रही है? क्या हो रहा है? पर उनकी भौहों पर बल पड़े। सोंगलू ने एक कड़वी मुस्कान के साथ उसे पूरी बात बताई। शीर्ष दस म्यू एजेंसी के अध्यक्ष कुर्सी से उछल पड़े। क्या आपको यकीन है? म्यू शुआंगवान भी कार्यालय में थे। वह मुड़ी और सोंग लू को घूरकर देखने लगी, पूरी तरह से चकित रह गई। उसके चेहरे का भाव कह रहा था, क्या आपने गलत शब्द कहे? हाँ, उन्होंने खुद मुझे बताया। यह नया पैकेज है जिसका प्रचार करने के लिए उन्होंने मुझसे कहा था। सोंग लू ने उसे अपना फोन सौंप दिया। म्यू शुआंगवान ने अपने पंजों के बल खड़े होकर संदेश पढ़ा और उत्सुकता से भर गई। वह कंपनी में लोकप्रिय थी और वह म्यू परिवार की लड़की थी। इस प्रकार उसे अपने चचेरे भाई राष्ट्रपति के सामने नियमों का बहुत सख्ती से पालन नहीं करना पड़ा। जल्द ही उन्होंने पढ़ना समाप्त कर लिया। एक क्षण के लिए सन्नाटा छा गया। उन दोनों ने अवाक होकर एक दूसरे की ओर देखा। उन्होंने एक दूसरे की आँखों में वही सदमा पढ़ा। सोंग लू सच कह रहा था। वरुण ने इस पैकेज को प्रमोट करने की हिम्मत कैसे की? क्या उसे यह भी पता था कि शीर्ष दस में शामिल होने के लिए क्या करना पड़ता है?
यह उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है कि वह पाँच स्थानों की पेशकश कर रहा था। क्या इसका अर्थ यह नहीं है कि यदि पाँच लोग इस सेवा को चुनते हैं तो इस वर्ष की एलिट लीग में शीर्ष दस में से पाँच वरुण के ग्राहक होंगे? कोई मज़ाक नहीं। यहाँ तक कि म्यू परिवार या किन परिवार भी इस हद तक घमंड नहीं कर सकता था। उन सभी बड़े परिवारों में प्रतिभाशाली युवा प्रतिभाएँ थीं। वे सभी अपनी प्रसिद्धि स्थापित करने के लिए इस एलिट लीग पर भरोसा कर रहे थे। शीर्ष दस में जगह बनाना उनके लिए महत्वपूर्ण होगा और प्रतिस्पर्धा कड़ी होगी। तो वरुण के बारे में क्या? उन्होंने दावा किया कि वह पाँच स्थानों की पेशकश कर रहे थे। वह खुद से आगे निकल रहा था। तुम, क्या वह पागल है? राष्ट्रपति ने म्यू शुआंगवान और सोंग लू की ओर देखा और सोंग लू पर अपना गुस्सा उतारने का फैसला किया। सोंग लू ने कड़वाहट में अपना सिर नीचे कर लिया। म्यू शुआंगवान वापस होश में आ गई। वह असमंजस में थी। उसने वास्तव में वेनेरेबल द ब्लेड को वहाँ देखा था और वरुण और वह दोनों करीब लग रहे थे। वरुण जैसा पागल कैसे हो सकता है? उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये वरुण क्या सोच रहा है। ये शब्द कोई मास्टर ट्रेनर भी नहीं कह सकता। म्यू और किन परिवार जैसे परिवार अपने उपयोग के लिए मास्टर प्रशिक्षकों को नियुक्त कर सकते हैं। उसे बुलाओ और उससे बात करो। हो सकता है कि दुकान का मालिक अपना दिमाग खो रहा हो और हम उसके साथ नीचे नहीं जा सकते। उसने गुस्से में सोंग लू को आदेश दिया। यदि इस पैकेज का प्रचार किया गया तो पूरे बेस सिटी में हंगामा मच जाएगा। ऐसा भ्रम। लोग न केवल इस स्टोर का बल्कि स्टोर का विज्ञापन करने वाले म्यू शुआंगवान का भी मज़ाक उड़ाएँगे। यहाँ तक कि म्यू की एजेंसी भी मुश्किल में पड़ जाएगी। लेकिन लेकिन, वह पहले ही भुगतान कर चुका है और अनुबंध। सोंग लू झिझक रहा था। अनुबंध भाड़ में जाए। यह मेरी चिंता का विषय नहीं है। उससे बात करो। उससे विनती करो। आपको इसे रोकना ही होगा। वह बहुत परेशान करने वाला ग्राहक है। यदि वह स्वयं को नष्ट करना चाहता है तो ठीक है। लेकिन अन्य लोगों को अकेला छोड़ दो। इसमें कितना दर्द है? मैं मैं उससे बात करूँगा। तुम्हें उसे मनाना ही होगा। हाँ मैंने अपना निर्णय ले लिया है। चर्चा का अंत। दुकान पर वरुण ने सॉन्ग लू बंद कर दिया। सॉन्ग लू ने पैकेज रद्द करने के बारे में उनसे संपर्क किया था। यह पैकेज कभी भी रद्द नहीं किया जा सकेगा। अन्यथा वह प्राइमो के हाथों अपना सारा व्यवसाय खो देगा। प्राइमो विशेष रूप से उन्हीं की वजह से टॉप 50 पैकेज लॉन्च कर रहा था। अपने ग्राहकों को बनाए रखने का एकमात्र तरीका सर्वोत्तम प्राइमो था। अन्यथा प्रचार शुल्क और उसके द्वारा निवेश किया गया पैसा बर्बाद हो जाएगा। उन्होंने इस प्रक्रिया में प्राइमो के विज्ञापन में मदद करने के अलावा और कुछ हासिल नहीं किया होगा। इस प्रतियोगिता के कारण वह बेस सिटी के अखबार के पहले पन्ने पर भी हो सकता है। ऐसा नहीं था कि वरुण अपनी हार मानने को तैयार नहीं थे। बात सिर्फ़ इतनी थी कि वह नहीं कर सका। व्यापार में युद्ध रक्तहीन युद्ध था।
लेकिन किसी भी युद्ध की तरह एक कदम पीछे हटने का मतलब मौत होगा। प्राइमो को इसका एहसास हुआ होगा, यही वजह है कि उन्होंने टॉप 50 पैकेज लॉन्च किया था। यह प्राइमो द्वारा किया गया सर्वोत्तम कार्य था। यह एक जुआ था, यहाँ तक कि उनके जैसे बड़े ब्रांड के लिए भी। उन्हें यह सुनिश्चित करने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी कि कई ग्राहक शीर्ष पचास में जगह बना सकें। इससे आगे बढ़ने की ताकत उनमें नहीं थी। बेशक यह भी संभव था कि एलिट लीग के बाद प्राइमो शीर्ष पचास में से कुछ लोगों को रिश्वत दे सकता था और उनसे यह दावा करने के लिए कह सकता था कि उनके पालतू जानवरों को प्राइमो द्वारा प्रशिक्षित किया गया था। इससे उन योद्धाओं की प्रतिष्ठा पर किसी भी तरह का प्रभाव नहीं पड़ेगा और प्राइमो उन्हें भारी प्रतिपूर्ति करेगा। यह एक जीत जीत की स्थिति थी। प्राइमो के श्रेय को देखते हुए किसी को भी किसी बात पर संदेह नहीं होगा। इसलिए पैसा और प्रतिष्ठा खोने वाला एकमात्र कारण वरुण का पालतू जानवर का स्टोर होगा। वरुण से बातचीत का कोई रास्ता नहीं था। सोंग लू को सिरदर्द था और वह केवल म्यू शुआंगवान से मदद मांग सकता था। अव्वल दर्जे की मैनेजर होने के बावजूद उनकी कुशल वाणी और वाक्पटुता वरुण के सामने बिल्कुल बेअसर थी। बाद वाले ने उसे उनका उपयोग करने का मौका नहीं दिया। म्यू शुआंगवान को मामले के बारे में पता चलने के बाद वह केवल राष्ट्रपति को इसकी रिपोर्ट कर सकती थी। वह परिणाम भुगतने को तैयार थी। कुछ चर्चा के बाद और यह देखते हुए कि स्थिति को बचाने का कोई रास्ता नहीं है, स्टार एंटरटेनमेंट एजेंसी ने अंत में अनुबंध पूरा किया और वरुण को उन सभी लोकप्रिय प्लेटफार्मों से संपर्क करने में मदद की, जिनकी उन्होंने पहले से व्यवस्था की थी। पहला प्रमोशन जारी किया गया। आखिरकार अनुबंध तोड़ने पर उन्हें बड़ी मात्रा में मुआवजा देना होगा। चूँकि बात यहाँ तक आ गई थी, इसलिए उन्होंने इसे भाग्य पर छोड़ दिया। उस रात विभिन्न लोकप्रिय मंचों पर अनगिनत दर्शक एकत्र थे। कुछ लाइव स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म थे, कुछ व्यापक खोज प्लेटफॉर्म थे और कुछ समाचार प्लेटफॉर्म थे। रात आठ बजे सभी प्लेटफार्मों पर एक नई स्प्लैश स्क्रीन दिखाई दी। आमतौर पर उन स्प्लैश स्क्रीनों का उपयोग नए नाटकों या गर्म विषयों को बढ़ावा देने के लिए किया जाता था, लेकिन इस समय वे एक दुकान की ओर इशारा कर रहे थे। संभ्रांत लीग, शीर्ष दस की गारंटी। पृष्ठ पर आठ बड़े शब्द प्रकट हुए, जिन्होंने तुरंत अनगिनत लोगों का ध्यान आकर्षित किया। चूँकि एलिट लीग नजदीक आ रही थी, इसलिए हर कोई इस पर ध्यान दे रहा था। एलिट लीग से संबंधित कोई भी समाचार बहुत अधिक ध्यान आकर्षित करेगा, सुर्खियों का तो जिक्र ही नहीं। शीर्ष दस में होने की गारंटी। इसके तुरंत बाद स्प्लैश स्क्रीन पर पालतू जानवर की दुकान का परिचय दिखाया गया। कई सेवा कीमतें और अलग अलग कॉम्बो थे। वहां एक कॉम्बो था जो लोंगजियांग लीग के शीर्ष 100 में प्रवेश की गारंटी देता था। एक कॉम्बो जो शीर्ष 10 में प्रवेश की गारंटी देता है। व्यावसायिक प्रशिक्षण 10 लाख सूक्ष्म सिक्के, साधारण प्रशिक्षण एक लाख सूक्ष्म सिक्के। विज्ञापन में विभिन्न सेवाओं की कीमतें बिल्कुल स्पष्ट थीं। जब लोगों ने तथाकथित शीर्ष दस में प्रवेश की गारंटी को उपपाठ के बजाय मुख्य शीर्षक के रूप में देखा, तो बेस सिटी का आंतरिक नेटवर्क उत्साह से भर गया। पिक्सी पेट स्टोर की प्रसिद्धि एक पल में शीर्ष पर पहुंच गई। इसके बारे में लगभग सभी को रातों रात पता चल गया। यह कैसी दुकान है? शीर्ष दस में प्रवेश की गारंटी देने की उनकी हिम्मत कैसे हुई? हे भगवान, यह एलिट लीग है, क्या यह दुकान बहुत बड़ा दावा नहीं कर रही है? क्या वे सचमुच इसकी गारंटी दे सकते हैं?
मैंने पहले कभी इस पालतू जानवर की दुकान के बारे में नहीं सुना। मैंने सुना है कि यह झुग्गियों में खुला है। क्या झुग्गियों के गरीब पैसे के लिए इतने पागल हैं कि वे कोई भी दावा करेंगे? मुशुआंगवान का भी समर्थन है। इस तरह के घोटाले का पैसा कमाने के लिए मैं आपके बारे में नहीं जानता, लेकिन मैं निश्चित रूप से प्रशंसक बन जाऊंगा। हो सकता है कि कोई शक्तिशाली व्यक्ति इस स्टोर का समर्थन कर रहा हो। मैं कल जाकर देखूंगा कि क्या हो रहा है। विभिन्न प्रचारात्मक टिप्पणी अनुभागों में कई विवादास्पद टिप्पणियां देखी जा सकती हैं। उनमें से अधिकांश तो सशंकित थे, लेकिन उससे भी अधिक लोग ऐसे थे जो इस दुकान के बारे में बेहद उत्सुक थे। आखिरकार भले ही वे भाग्य को लुभाना चाहते हों, फिर भी ऐसी आत्मघाती पद्धति का उपयोग करने का कोई कारण नहीं था। हो सकता है कि वे कुछ पैसे कमाने में कामयाब हो जाएं, लेकिन उन्हें शांति महसूस नहीं होगी। प्रचार कार्यक्रम शुरू होने के कुछ समय बाद ही म्यू शुआंगवान के प्रशंसकों की लड़ाई प्रशंसकों की हार के साथ समाप्त हुई, जिससे बोर्ड पर अनगिनत आलोचनाओं की बाढ़ आ गई। स्टार एंटरटेनमेंट एजेंसी जनसंपर्क संकट में थी और उसे उस रात ओवरटाइम काम करना पड़ा। धिक्कार है, मुझे पता था कि इसका परिणाम यही होगा। कार्यालय में राष्ट्रपति गुस्से में थे और उन्होंने सोंग लू को डांटा। सोंग लू डर से कांप रहा था। उसने अपना सिर नीचे कर लिया और आवाज निकालने की हिम्मत नहीं की। म्यू शुआंगवान एक कुर्सी पर बैठी थी, उसकी भौहें सिकुड़ी हुई थीं, कुछ चिंतित थी। अभी इंटरनेट आलोचना और संदेह से भरा है। असाधारण पालतू जानवर की दुकान के मालिक लियू युआन कोई साधारण चरित्र नहीं है। वह लियू परिवार का सदस्य है। इस बात की जानकारी उन्हें पहले से ही रही होगी। इससे पहले कि वह इंटरनेट पर सुदृढ़ीकरण भेजे, ज्यादा समय नहीं लगेगा। यह प्रमोशन एक बम की तरह है जो हम सभी को उड़ा देगा। म्यू शुआंगवान चुपचाप सुनता रहा। थोड़ी देर बाद उसने कहा, हो सकता है उसके पास सचमुच कोई कारण हो। हो सकता है कि उसकी दुकान में कोई अव्वल दर्जे का मास्टर ट्रेनर हो। आखिरकार वेनेरेबल द ब्लेड स्वयं पहले उनकी दुकान में दिखाई दिए थे। एक शीर्ष स्तर का मास्टर ट्रेनर। हम अगर वास्तव में ऐसा कोई व्यक्ति है तो आपको प्रवक्ता बनाने के बजाय उस व्यक्ति को आगे बढ़ाना अधिक प्रभावी होगा। राष्ट्रपति ने व्यंग्य किया। कौन जानता है कि जिस व्यक्ति को आपने उस समय देखा था वह सच्चा आदरणीय ब्लेड था। वेनेरेबल द ब्लेड किस प्रकार का व्यक्ति है? वह उस स्थान पर क्यों दिखाई देगा? वह अपनी पहचान क्यों उजागर करेगा और स्वीकार करेगा? म्यू शुआंगवान थोड़ा अचंभित हो गया। उसने इस बारे में कभी नहीं सोचा था। हालांकि उस व्यक्ति की शक्ल सूरत से कोई छद्मवेश नहीं लग रहा था। तुरंत उस मूर्ख प्रबंधक से पूछें कि वह आपकी प्रतिष्ठा को होने वाले नुकसान के बारे में क्या करने जा रहा है। ये कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है। उससे मुआवजा तैयार करवाओ, राष्ट्रपति ने उपहास किया और हाथ हिलाया। उसी समय कहीं और अपटाउन प्राइमो मुख्यालय। वह एक विशेष रूप से निर्मित इमारत थी। बाहर प्राइमो का ट्रेडमार्क साइन बोर्ड था। बॉस, वह दुकान फिर से परेशानी पैदा कर रही है। यह सोचने के लिए कि उसने प्रतियोगिता के शीर्ष दस में प्रवेश की गारंटी दी है। वह पागल होगा। ऐसा शायद इसलिए हुआ क्योंकि उसे एक कोने में धकेल दिया गया था। चिंता होने पर खरगोश भी काट लेता है।
हे हे हे, दुश्मन को मारने के लिए पहले पागल होना पड़ेगा। कंपनी के कुछ वरिष्ठ अधिकारी एक साथ बैठे बातें कर रहे थे और हंस रहे थे। उनकी बैठक की मेज के सामने एक परिष्कृत और सौम्य चेहरे वाला एक लंबा मध्यम आयु वर्ग का व्यक्ति बैठा था। वह स्पष्ट रूप से एक दयालु व्यक्ति थे, जिनके चेहरे पर सौम्य मुस्कान थी। क्या आपने इस स्टोर की पृष्ठभूमि की जांच की है? अधेड़ उम्र के आदमी ने पूछा। वह प्रिमो के मालिक लियू युआन थे। बॉस, मैंने पहले ही लोगों को जांच के लिए भेज दिया है, लेकिन अजीब बात यह है कि नगरपालिका ब्यूरो और नागरिक मामलों के ब्यूरो हमें नजरअंदाज कर रहे हैं, बेज सूट में एक मध्यम आयु वर्ग के प्रबंधक ने हैरान अभिव्यक्ति के साथ कहा। उनकी दुकान और लियू युआन की पृष्ठभूमि के साथ उनके लिए जांच करना आसान होगा। हालांकि उन्हें बहुत सारी बाधाओं का सामना करना पड़ा। पिक्सी के बॉस का उपनाम सु था, न कि किन, नहीं म्यू, तो उसकी क्या पृष्ठभूमि हो सकती है? लियू परिवार लोंगजियांग बेस सिटी में तीसरा सबसे बड़ा परिवार था। किन उपनाम और म्यू उपनाम वाले लोगों के अलावा जो अछूत थे, क्या दूसरों को आसानी से धमकाया नहीं जाएगा? आप हार गए, लियू युआन थोड़ा सा घबरा गया। एक अन्य बुजुर्ग ने कुछ देर सोचा और सुझाव दिया, ऐसा लगता है कि यह दुकान साधारण नहीं है। क्या उस स्थान को चलाने का दावा करने वाला लड़का कठपुतली हो सकता है? क्या इस सबके पीछे कोई है? लियू युआन की आंखें चमक उठीं और उन्होंने कहा, मैं बाद में मेयर से संपर्क करूंगा। कुछ लोगों को दुकान के बाहर इंतजार करने के लिए भेजो। मुझे वहां की नवीनतम स्थिति से अवगत कराते रहें। हाँ बॉस। अरे नहीं बॉस। इसी समय बैठक कक्ष का दरवाजा अचानक धक्का देकर खुला दिया गया और एक घबराया हुआ युवा सचिव अंदर चला गया। वह लियू युआन का सचिव था। उन्होंने हमेशा आत्मसंयम बरता और केवल पुरुष सचिवों को ही नियुक्त किया। एह, लियू युआन ने भौहें चढ़ा दी। जब तक कोई गंभीर बात न हो, उनका सचिव इतना अनियंत्रित नहीं होगा। बोलना। बॉस, यह वीडियो देखें। युवा सचिव जल्दी से भागा और लियू युआन को फोन सौंप दिया। जबकि लोंगजियांग इंट्रानेट पर हर कोई पालतू जानवर की दुकान पर संदेह कर रहा था, कुछ वीडियो जो एक नासमझ व्यक्ति द्वारा लिए गए थे, एक पालतू जानवर मंच पर पोस्ट किए गए थे। वीडियो में एक दुकान थी। दुकान का साइनबोर्ड पिक्सी था। रात के आकाश के नीचे बिजली का साइनबोर्ड चमक रहा था। कैमरा धीरे धीरे दुकान के दरवाजे के सामने शिफ्ट हो गया। दरवाजे पर एक मूर्ति और चौड़ी सीढ़ियां थीं, जिससे यह एक भव्य हवेली जैसा दिखता था। हालांकि सबसे अधिक ध्यान खींचने वाली चीज दरवाजे के पास की विशाल छाया थी। यह एक अजगर था। फिल्मांकन स्पष्ट नहीं था क्योंकि ऐसा लग रहा था कि देर रात का समय था, लेकिन छायाचित्र से कोई भी बता सकता है कि यह एक ड्रैगन था। ड्रैगन के शरीर से कुछ निकल रहा था, मानो आग की लपटें नाच रही हों। अनगिनत टिप्पणियों को आकर्षित करते हुए वीडियो को देखने वालों की संख्या तेजी से बढ़ी। विशेष रूप से ओपी की टिप्पणियों ने वीडियो को फोरम पर पिन कर दिया। ओपी, क्या तुम मुझसे मजाक कर रहे हो? क्या वह इन्फर्नो ड्रैगन है? यह एक ड्रैगन जैसा दिखता है।
यह एक वयस्क है, लेकिन देखने में यह हाल ही में ऐसा हुआ है। ओपी ने कहा कि यह एक इन्फर्नो ड्रैगन है। मजाक करना बंद करो। मैं पचास सेंट की शर्त लगा सकता हूं कि यह एक अर्थ ड्रैगन है। इसे काट दें। एक अन्य वीडियो में इसका एचडी संस्करण है। यह एक वास्तविक इन्फर्नो ड्रैगन है। मैं पहले से ही इस दुकान की ओर जा रहा हूं। मैं इस बार एलीट लीग के शीर्ष दस में अपना चेहरा दिखाना चाहता हूं। नीचे अनगिनत टिप्पणियां थीं। इस बार एक तरफा संदेह नहीं था, बल्कि उत्सुकता और बढ़ गई। कुछ लोगों ने यह भी दावा किया कि उन्होंने पिक्सी पेट स्टोर के प्रवेश द्वार पर एक असली इन्फर्नो ड्रैगन देखा था। बहस जारी रही और हर कोई स्पष्ट उत्तर की प्रतीक्षा कर रहा था। वह है एक इन्फर्नो ड्रैगन। जब लियू युआन ने स्क्रीन पर कब्जा कर रहे ड्रैगन को देखा तो उसकी आंखें थोड़ी सिकुड़ गईं। हालांकि फिल्मांकन बहुत स्पष्ट नहीं था और शायद ऐसा इसलिए था क्योंकि वह जगह बहुत जर्जर थी क्योंकि वहां कोई स्ट्रीट लैंप नहीं था। वह एक नज़र में बता सकता था कि यह एक इन्फर्नो ड्रैगन था, एक अत्यंत दुर्लभ शीर्ष कोटि का ड्रैगन। एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसने कई वर्षों तक पालतू जानवरों की दुकान खोली थी, सभी प्रकार के पालतू जानवरों के बारे में उसकी टिप्पणियों को सावधानीपूर्वक वर्णित किया जा सकता है। ऐसा कोई रास्ता नहीं था जिससे उससे गलती की जा सके। उस दुकान ने वास्तव में प्रवेश द्वार पर एक इन्फर्नो ड्रैगन रखा था। क्या यह उनके आत्मविश्वास का प्रदर्शन था? लियू युआन का चेहरा काला पड़ गया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि इन्फर्नो ड्रैगन कहां से आया था। तथ्य यह है कि यह ऐसा पालतू जानवर पाने में सक्षम था, जिससे पता चला कि यह स्टोर उतना सरल नहीं था जितना लगता था। यह उतना आसान नहीं था जितना कि एक नवधनाढ्य व्यक्ति किसी सेलिब्रिटी को प्रवक्ता के रूप में नियुक्त करने के लिए कुछ पैसे खर्च करता है। डब्ल्यू किसी को यह जानना होगा कि उस जैसा सर्वोच्च दुर्लभ ड्रैगन कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे पैसे से खरीदा जा सके। किसी को कनेक्शन, चैनल और सोशल नेटवर्किंग पर निर्भर रहना पड़ता था। आखिरकार यह एक अव्वल दर्जे का ड्रैगन पालतू जानवर था। यदि ठीक से प्रशिक्षित किया जाए तो इसे शीर्षक वाले विशेषज्ञ द्वारा मुख्य युद्ध पालतू जानवर के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा यह एक शीर्षक विशेषज्ञ की स्थिति को उसके साथियों के बीच सर्वश्रेष्ठ में से एक बना सकता है। धत तेरी की। उसने अपनी हथेली से थोड़ा जोर लगाया और फोन कुचल गया। जब अन्य अधिकारियों और युवा सचिव ने उसकी उग्र अभिव्यक्ति देखी तो वे चौंक गए। उन्होंने उसे इस तरह अपना संयम खोते हुए कभी नहीं देखा था। अधिकारियों ने एक दूसरे की ओर देखा और महसूस किया कि कुछ गड़बड़ है। कार तैयार करो, मुझे लियू परिवार की संपत्ति में लौटने की जरूरत है। आह ओह हाँ हाँ। जाने से पहले लियू युआन ने अधिकारियों से बेरुखी से कहा, आप लोग इस दुकान पर नजर रखने के लिए किसी को भेजें। मैं वह सब कुछ जानना चाहता हूं जो वहां होता है। उनमें से कुछ लोग जल्दी से सहमत हो गए, लेकिन उनके दिल तेजी से धड़क रहे थे। क्या ऐसा हो सकता है कि उन्होंने एक कठिन कुकी को उकसाया हो? सोमवार। जैसे जैसे समय बीतता गया, पिक्सी पेट स्टोर और अधिक प्रसिद्ध होता गया। पालतू जानवर की दुकान के बाहर ड्रैगन पालतू जानवर का असली चेहरा कुछ मीडिया आउटलेट्स द्वारा तीव्र नाक के साथ कैद किया गया था। यह अफवाह इन्फर्नो ड्रैगन थी। तुरंत पूरा लोंगजियांग इंट्रानेट उत्साह से उबल पड़ा।
वीडियो देखने वाले अनगिनत लोगों को इस दृश्य से गहरा सदमा लगा। इतने कीमती शीर्ष श्रेणी के ड्रैगन पालतू जानवर को रक्षक कुत्ते के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा था। वह दुकान बिल्कुल स्वर्ग विरोधी थी। यह वास्तव में एक इन्फर्नो ड्रैगन है। क्या वह पागलपन नहीं है? इस स्टोर की पृष्ठभूमि किस प्रकार की है? ऐसा लगता है कि यह कहीं से भी प्रकट हुआ है। अद्भुत! यहाँ तक कि अगर हम केवल इस इन्फर्नो ड्रैगन को देखने के लिए वहां जाते हैं तो यात्रा इसके लायक होगी। मैं इसे अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता। बकवास ड्रैगन के प्रशंसकों, चलो चलें। मैंने जो पहले कहा था वह वास्तव में सच था। हे भगवान, हमारे लोंगजियांग बेस सिटी में इन्फर्नो ड्रैगन कब से दिखाई दिया? यह पहली बार है जब मैंने इसके बारे में सुना है। हाँ हाँ, आइए सभी को सूचित करें कि झुग्गियों के डार्क स्टार डिस्ट्रिक्ट के लिए ट्रेन टिकट की कीमत 370 तक बढ़ गई है। झुग्गी बस्तियों के टिकट इतने महंगे हैं? क्या आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं? क्या आप मलिन बस्तियों या अपटाउन जा रहे हैं? पूरे इंटरनेट पर जो संदेह फैल रहा था वह एक पल में गायब हो गया। मीडिया द्वारा लिया गया वीडियो उन लोगों के चेहरे पर तमाचे की तरह था जिन्होंने पहले मजाक उड़ाया था और संदेह किया था। वीडियो और तस्वीरें थीं और वे पुख्ता सबूत थे। पिक्सी पेट स्टोर के बारे में संदेह वाले सभी संदेशों को प्रचार प्लेटफार्मों के टिप्पणी अनुभागों के नीचे भेज दिया गया था। उनका स्थान उत्साहित और उत्सुक टिप्पणियों ने ले लिया था। एक अत्यंत दुर्लभ इन्फर्नो ड्रैगन की उपस्थिति ने पालतू जानवरों के प्रशंसकों के उत्साह को पूरी तरह से प्रज्वलित कर दिया था। हर लड़ाई में पालतू योद्धा ने पालतू जानवरों का अध्ययन किया। जैसे ही उन्होंने पालतू जानवरों का अध्ययन किया, उनमें से प्रत्येक का कुछ पालतू जानवरों के प्रति विशेष रुझान था। सभी पालतू जानवरों के मुखिया के रूप में सबसे लोकप्रिय ड्रैगन और विशेष रूप से सभी ड्रैगन में सर्वश्रेष्ठ इन्फर्नो ड्रैगन के प्रशंसकों की संख्या असंख्य थी, यहाँ तक कि कुछ मशहूर हस्तियों से भी अधिक। इसके सभी प्रशंसक युद्ध के पालतू योद्धा नहीं थे, उनमें से कुछ सामान्य लोग थे। आखिरकार युद्ध के पालतू योद्धाओं के अलावा उस युग में कई सामान्य लोग भी थे। अपने जीन में दोषों के कारण वे जागने और युद्ध के पालतू योद्धा बनने में असमर्थ थे। हालांकि इससे युद्ध के पालतू योद्धाओं के प्रति उनका प्यार कम नहीं हुआ। इसके विपरीत पालतू जानवरों के प्रति उनका जुनून कुछ युद्ध पालतू योद्धाओं से भी अधिक उग्र था। चूंकि इन्फर्नो ड्रैगन वीडियो उच्च गुणवत्ता और प्रामाणिक था, लोंगजियांग इंट्रानेट में पिक्सी पेट स्टोर की प्रसिद्धि अपने चरम पर पहुंच गई। अनगिनत लोग टिकट बुक करने और इसे अपनी आंखों से देखने के लिए घटनास्थल की ओर दौड़ने के लिए एक क्षण भी अधिक प्रतीक्षा करने में असमर्थ थे। इन्फर्नो ड्रैगन को अपनी आंखों से देखने के लिए उन्हें केवल कुछ सौ रुपए खर्च करने पड़े। कुछ युद्ध पालतू जानवरों के प्रशंसकों के लिए वह बस एक उपहार था। म्यूकी स्टार एंटरटेनमेंट एजेंसी, सबसे ऊपरी मंजिल पर। यह इस दुकान में वास्तव में एक इन्फर्नो ड्रैगन है। राष्ट्रपति ने उस टैबलेट को देखा जो उनके सचिव ने उन्हें दिया था। वह थोड़ा अवाक रह गया। म्यू शुआंगवान बैठा रहा जबकि सोंग लू खड़ा रहा। उनके चेहरे पर मुस्कान थी, उन्होंने पहले ही खबर सुन ली थी। उनकी पिछली चिंता और चिंता पूरी तरह से गायब हो गई थी। इन्फर्नो ड्रैगन के साथ वह दुकान पूरी तरह से उनकी अपेक्षाओं से बढ़कर थी। ये उनके लिए अच्छी बात थी। फिलहाल मिस म्यू पर निर्देशित चेतावनी पहले ही गायब हो गई है।
कई लोग माफी मांगने भी आए। यह सही है, इस दुकान की विरासत हमारी उम्मीदों से परे है, सॉन्ग लू और म्यू शुआंगवान मुस्कुराए। राष्ट्रपति ने उन दोनों की ओर देखा और गहरी सांस छोड़ी। ऐसा लगता है कि इस स्टोर का मालिक पूरी तरह से पागल नहीं है। वह वास्तव में इन्फर्नो ड्रैगन जैसा एक शीर्ष दुर्लभ ड्रैगन पालतू जानवर प्राप्त करने में कामयाब रहा। ऐसा लगता है कि लियू परिवार का प्राइमो इस बार कुछ दबाव में रहने वाला है। दोनों महिलाओं के चेहरे पर मुस्कान थी। यह उनके लिए अच्छी बात थी कि लियू परिवार को झटका लगा था। सोंग लू तुरंत लोगों को इस दुकान पर ध्यान देने को कहें। जगह की निगरानी करने के लिए लोगों को भेजें और हमें हर समय नवीनतम जानकारी से अवगत कराएं, राष्ट्रपति ने कहा। अगर हमें इस इन्फर्नो ड्रैगन के अस्तित्व के बारे में पता होता तो हमें इतनी चिंता नहीं होती। इस बॉस के साथ हमारा लगभग मतभेद हो गया था। सौभाग्य से इंटरनेट पर खबर समय पर आ गई। हाँ हाँ, सॉन्ग लू ने सिर हिलाया। म्यू शुआंगवान के चेहरे पर मुस्कान थी, उसकी आंखें चमक रही थीं। इस समय वह कुछ और ही सोच रही थी। चूंकि दुकान में एक इन्फर्नो ड्रैगन था, वेनेरेबल द ब्लेड के साथ उनकी पिछली मुलाकात संभवतः वास्तविक थी। वह तब तक झिझक रही थी, लेकिन ऐसा लगा कि उसे वास्तव में यह बात अपने दादाजी को बतानी होगी। दुकान पर वरुण को एहसास हुआ कि कॉम्बो लॉन्च होने के बाद स्टोर की लोकप्रियता तेजी से बढ़ी है। हालांकि वह कई लोगों को प्राप्त करता रहा और भेजता रहा, फिर भी अधिक लोग आने लगे। दुकान के अंदर लंबी लाइन लगी थी। तथापि इस बार दुकान में ज्यादा हंगामा नहीं हुआ, बस फुसफुसाहटें थीं। प्रवेश द्वार पर इन्फर्नो ड्रैगन बहुत डराने वाला था। जो लोग साइड की सीढ़ियों से दुकान में दाखिल हुए थे, उनमें से कुछ को ऐसा लग रहा था जैसे वे चुपचाप अंदर आ गए हों। अजगर के घबरा जाने के डर से उन्होंने कोई शोर मचाने की हिम्मत नहीं की। इसके अलावा वह स्टोर इस भयानक इन्फर्नो ड्रैगन के दरवाजे की रखवाली कर सकता था। इसकी पृष्ठभूमि भयावह हो सकती है और किसी को भी वहां उपद्रव मचाने की हिम्मत नहीं हुई। साधारण प्रशिक्षण एक लाख, वरुण ने कहा। उसके सामने एक युवा और कोमल दिखने वाला युवक था। वह घबराया हुआ लग रहा था क्योंकि उसने जल्दी से भुगतान करने से पहले धीरे से सिर हिलाया। कृपया अपने पालतू जानवर को बाहर लाएं। ओह, ठीक है। युवक ने जल्दी से अपने पालतू जानवर को बुलाया। यह चौथी श्रेणी का सैंड ड्यून जानवर था। सैंड ड्यून बीस्ट भूरे बालों वाली एक बड़ी बिल्ली की तरह था। यह एक फुर्तीला चट्टान जैसा पालतू जानवर था जो रेतीले वातावरण में लड़ने के लिए उपयुक्त था। वरुण ने सैंड ड्यून बीस्ट को संभालने के लिए तांग रुयान को बुलाया। जब तांग रुयान पालतू जानवर को लेने के लिए ऊपर गई तो वह उदास लग रही थी। उसने इतने सारे लोगों का स्वागत किया था और फिर भी उसे एहसास हुआ कि किसी ने उसे नहीं पहचाना। वह नहीं जानती थी कि वह किस प्रकार की गंदी और दुर्गम जगह पर थी। दरअसल पहली बार उसे अपनी प्रतिष्ठा पर संदेह होने लगा। जैसे ही वह युवक चला गया, उसके पीछे एक हट्टाकट्टा युवक तुरंत आगे आया और चेहरे पर उत्साह भरते हुए बोला, बॉस, मुझे सबसे अच्छा कॉम्बो चाहिए जो शीर्ष पांच में प्रवेश की गारंटी दे सके। वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। उसे उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्दी कोई बड़ा ग्राहक आ जाएगा। क्या आप जानते हैं कि इसकी कीमत कितनी है?
पूरे कॉम्बो की शुरुआती कीमत दस मिलियन है। फिर हम अगली रैंकिंग के आधार पर सेवा बढ़ाएंगे। गारंटी के लिए अधिकतम तीस मिलियन का खर्च आएगा। मैं जानता हूं, मुझे पता है। पैसा कोई समस्या नहीं है। क्या अभी भी स्लॉट उपलब्ध हैं? युवक ने झट से पूछा। हाँ। युवक बहुत खुश हुआ और उसने तुरंत कहा, मैं एक लूंगा। वरुण ने उसे आकार दिया और कहा, टॉप टेन कॉम्बो खरीदने के लिए आपके पालतू जानवर को छठी रैंक पर होना चाहिए। आपके पास है क्या? हाँ हाँ। युवक ने जल्दी से अपना बुलाने का स्थान खोला और छठी श्रेणी के दो पालतू जानवरों को बाहर छलांग लगा दी। एक छठी रैंक का टाइफून था और दूसरा छठी रैंक की छाया थी। टाइफून छठी श्रेणी का मौलिक पालतू जानवर था, जबकि छाया एक राक्षस प्रकार का पालतू जानवर था। यह बहुत शक्तिशाली था और हत्या करने में विशेष रूप से अच्छा था। बॉस, आपको क्या लगता है कौन सा काम करेगा? युवक ने वरुण की ओर देखा और घबराकर पूछा। उसे डर था कि दोनों में से कोई भी वरुण की शर्तों पर खरा नहीं उतरेगा। वरुण ने दोनों पालतू जानवरों पर नजर डाली। उसने एक पल के लिए इसके बारे में सोचा। उसे परेशानी से बचाने और अधिक आश्वस्त होने के लिए छाया बेहतर थी। यह छाया वास्तव में यह बहुत अच्छा है, युवक ने आश्चर्य से अपनी मुट्ठियां भींच ली। वरुण ने कहा, पहले एक बार में जमा राशि का भुगतान करें। सौ लाख। यदि यह बाद की सेवाओं में सहयोग नहीं करता है तो जमा राशि वापस नहीं की जा सकती। युवक ने सिर हिलाया। मैंने कॉम्बो देखा है, मैं तैयार हूं। ठीक है। वरुण ने उन्हें कॉम्बो कॉन्ट्रैक्ट सौंपा। नजर रखना, अगर कोई दिक्कत नहीं है तो फॉर्म पर हस्ताक्षर कर दें। आखिरकार यह करोड़ों की रकम थी। यह कोई साधारण खरीदारी नहीं थी, इसलिए इसके लिए अनुबंध की आवश्यकता होगी। युवक ने इसे दो बार पढ़ा और पुष्टि की कि कोई समस्या नहीं है। फिर उसने अपने फोन का इस्तेमाल किया और वरुण को पैसे ट्रांसफर कर दिए। जब वरुण ने डिंग डोंग सुना तो उन्होंने हस्तांतरण की राशि की पुष्टि की। उन्होंने थोड़ा सिर हिलाया और संकेत दिया कि दूसरा पक्ष कागजात पर हस्ताक्षर कर सकता है। साथ ही उन्होंने उसे एक पेन थमाया। युवक ने झट से अपने नाम पर हस्ताक्षर कर दिए। वरुण ने नजर डाली। लियू पिंग, क्या आप लियू परिवार से हैं? वरुण ने पूछा। वरुण को लोंगजियांग बेस सिटी के बड़े परिवारों के बारे में कुछ समझ थी। किन, म्यू और लियू परिवारों के बाद चौथा ये था और पांचवां झो था। फीनिक्स पीक अकादमी के चैंपियन ये हाओ ये परिवार से थे। लियू उपनाम वाले कई लोग थे, लेकिन इतनी कम उम्र में लाखों का खर्च उठाने में सक्षम होने के कारण वरुण खुद को लियू परिवार से जोड़ने से नहीं रोक सके। बॉस, कृपया गलत न समझें। जब लियू पिंग ने वरुण की चिंतनशील अभिव्यक्ति देखी तो उसका चेहरा थोड़ा बदल गया। उन्होंने तुरंत कहा, मैं वास्तव में लियू परिवार से हूं, लेकिन लियू परिवार की कई शाखाएं हैं। हमारा परिवार कई पीढ़ियों से लियू युआन से अलग है और हमारे रिश्ते दूर के हैं। मेरा यहां कोई गलत इरादा नहीं है, मैं वादा करता हूं। वरुण ने उसे गहराई से देखा और उदासीनता से कहा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका कोई गहरा रिश्ता है या नहीं, यदि आप भुगतान करते हैं तो आप मेरे ग्राहक हैं।
जब तक तुम मेरे नियम नहीं तोड़ोगे, सब ठीक रहेगा। लियू पिंग ने राहत की सांस ली और मुस्कुराए। बॉस, मुझे आपका सीधापन पसंद है। वरुण ने और कुछ नहीं कहा। उसने तांग रुयान को बुलाया और उसे छाया को दूर ले जाने के लिए कहा। तांग रुयान ने उनकी बातचीत सुनने के लिए पहले ही अपने कान खड़े कर लिए थे। जब उसने युवक को अपने लियू परिवार के बारे में कुछ कहते हुए सुना तो उसने तुरंत अनुमान लगाया कि वह एक बड़े परिवार कबीले का वंशज हो सकता है। वह तुरंत चेहरे पर मुस्कान लेकर उनके पास आई, यह सोचकर कि वह कम से कम एक प्रतिष्ठित परिवार का वंशज है। भले ही किसी ने पहले कभी सुअर का मांस नहीं खाया हो, उसे सुअरों को दौड़ते हुए पहले ही देखना चाहिए था, है ना? उसे उसके बारे में कुछ सुनना चाहिए था, है ना? वह जानती थी कि उपमहाद्वीप जिले के बड़े परिवारों की युवा पीढ़ी में उसे सर्वश्रेष्ठ में से एक माना जाता था। नमस्कार, कृपया मुझे अपना पालतू जानवर दें। तांग रुयान का दिल खुशी से भर गया, लेकिन उसने ठंडा होने का नाटक किया। जब वह पूरे साल बाहर रहती थी तो यह उसकी सामान्य अभिव्यक्ति थी, इसलिए उसे पहचानना आसान था। लियू पिंग ने देखा और चौंक गया। तांग रुयान उसकी अभिव्यक्ति देखकर प्रसन्न हो गया। लियू पिंग वरुण की ओर मुड़े और बोले, बॉस, आपको यह परिचारक कहाँ मिला? वो बहुत सुंदर है। प्रवेश द्वार पर इन्फर्नो ड्रैगन ने उसे डरा दिया था और उसने इस स्टोर का ध्यानपूर्वक निरीक्षण नहीं किया था। उसे उम्मीद नहीं थी कि शीर्ष श्रेणी के पालतू जानवर होने के अलावा सेवा स्टाफ के सदस्य भी उच्चतम गुणवत्ता के होंगे। इतने अच्छे लुक के साथ वह निश्चित रूप से एक सेलिब्रिटी के रूप में शुरुआत कर सकती हैं। वरुण ने तांग रुयान की ओर देखा और कहा, मैंने उसे सड़क के किनारे उठाया और उसके साथ काम किया। लियू पिंग चौंका। उन्होंने वरुण को शाबाशी दी। अच्छा। तांग रुयान ने बगल से उन दोनों की बात सुनी। उसके सिर पर काले बादल छा गए और वह लगभग पागल हो गई। जब उसने वरुण की तिरछी निगाहें देखी तो उसने अपने होंठ चबा लिए। उसे लगा कि वरुण ने उसकी मंशा भांप ली है। उस आकस्मिक नजर में चेतावनी का संकेत था। वह चिढ़ गई थी। आप कहाँ देख रहे हैं? मैं इतनी देर से यहीं खड़ा हूं। आप अपनी इस जर्जर दुकान से किस तरह के ग्राहकों को आकर्षित कर रहे हैं? उनमें से किसी के पास कोई कौशल नहीं है। अन्यथा मैं ऐसा नहीं करता। उसने अपने पैर पटके, घूमी और छाया को खींचकर दूर ले गई। छाया अपने मालिक से अलग होने के लिए थोड़ा अनिच्छुक थी, लेकिन उसने महसूस किया कि उसे खींचने वाला प्राणी बेहद डरावना था और वह अपने मालिक को विदाई देते समय केवल अपनी आंखों में आंसू के साथ देख सकती थी। अपनी परछाई को सांत्वना देने के लिए मानसिक विचार भेजने के बाद लियू पिंग ने अपना हाथ हिलाया और अलविदा कहा। छाया को देखने के बाद लियू पिंग वरुण को एड किया और कहा, बॉस, कृपया शैडो का ख्याल रखें। यदि तुम्हें मेरी सहायता की आवश्यकता हो तो बेझिझक मुझे ढूंढो। यह मेरा नंबर है। वरुण ने सिर हिलाया। उसे बस ग्राहकों के रिकॉर्ड में संपर्क नंबर दर्ज करना था। लियू पिंग एक पल के लिए झिझके, लेकिन फिर भी उन्होंने इसे लिख लिया। हालांकि वह युवा था, फिर भी उस पर कई उपाधियां थीं।
एक लड़ाकू योद्धा होने के अलावा वह अपनी पारिवारिक शाखा की कंपनी में प्रबंधक के पद पर भी थे। उनके संपर्क विवरण आमतौर पर गुप्त रखे जाते थे। वरुण ने कुछ नजरें हटाईं और ग्राहकों की रिकॉर्ड बुक हटा दी। मैं स्थिति के अनुसार प्रशिक्षण प्रक्रिया के दौरान आपकी छाया को कुछ पालतू भोजन खिलाऊंगा। पालतू जानवरों के भोजन का खर्च स्पष्ट रूप से तय किया गया है। फीडिंग प्रक्रिया के दौरान वीडियो रिकॉर्डिंग भी होगी। कल आए और प्रशिक्षण के पहले चरण के परिणाम देखें। लियूपिंग शीर्ष 10 इंच कॉम्बो की कई प्रक्रियाओं से अच्छी तरह वाकिफ थे। उन्होंने वरुण के स्टोर में इस्तेमाल होने वाले पालतू जानवरों के भोजन की सूची भी पढ़ी थी। हालांकि पालतू भोजन की कीमत बेहद महंगी थी, वे कॉम्बो की कीमत का हिस्सा थे। उसके पास इसे स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। आखिरकार चाहे कुछ भी हो, वह अधिकतम 30 मिलियन का भुगतान करेगा। भले ही उन्हें एक स्थान के बदले में 30 मिलियन खर्च करने पड़े, लेकिन इससे उन्हें लाभ होगा। इस तरह कबीले में उसकी स्थिति बिल्कुल नए स्तर तक बढ़ जाएगी और उसके आवंटित संसाधनों में काफी वृद्धि होगी। लाभ 30 मिलियन से कहीं अधिक होगा। कोई बात नहीं, मैं कल आऊंगा। लियू पिंग थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ। आज और कल के बीच कितना समय था? इतने कम समय में वह प्रशिक्षण का प्रभाव कैसे देख सका? हाँ, कल, वरुण ने सिर हिलाया। लियू पिंग ने वरुण पर कुछ नजरें डाली। यह पुष्टि करने के बाद कि वह मजाक नहीं कर रहा था, उसने सिर हिलाया। ठीक है, मैं कल तुम्हारा इंतजार करूंगा। जरूर। लियू पिंग को विदा करने के बाद वरुण ने अपने पीछे ग्राहकों का मनोरंजन करना जारी रखा। सुलिंग्यू ने झुककर उत्सुकता से पूछा, भाई, वह व्यक्ति लियू परिवार से है? लियू युआन कौन है जिसके बारे में वह बात कर रहा था? जैसे ही वरुण ने एक ग्राहक पंजीकृत किया, उसने कहा, प्राइमो का मालिक। प्राइमो का मालिक? सुलिंग्यू आश्चर्यचकित थी। उसने इस बड़े चेन स्टोर के बारे में कई बार सुना था। इसके अलावा उन्होंने बस उनसे प्रतिस्पर्धा की थी, उन्होंने उन्हें छूट से कुचल दिया था। आप कैसे जानते हो? सुलिंग्यू ने वरुण को अजीब नजरों से देखा। उन्होंने पहले कभी प्रिमो से बातचीत नहीं की थी, तो वरुण इस पर ध्यान कैसे दे सकते थे? भले ही उन्होंने अभी अभी प्रतिस्पर्धा की थी, वरुण ग्राहकों को पंजीकृत करने में व्यस्त थे। उसके पास जांच करने का समय कैसे हो सकता है? मैंने ऑनलाइन खोज की। मुझे और कैसे पता चलेगा? वरुण ने चुटकी ली। आपने इसकी जांच कब की? कल। कल? सुलिंग्यू हैरान थी। कल म्यू शुआंगवान का समर्थन विज्ञापन अभी तक जारी नहीं किया गया था और स्टोर को आधिकारिक तौर पर प्रचारित नहीं किया गया था। वरुण ने प्राइमो की जांच के बारे में कैसे सोचा होगा? क्या ऐसा हो सकता है कि वरुण को आज इस स्टोर के साथ टकराव की उम्मीद थी? उसने वरुण की ओर संदेह से देखा। यह आदमी कब से इतना होशियार हो गया? क्या वह भविष्य बता सकता है? दिल। वरुण ने सुलिंग्यू को नजरअंदाज कर दिया। उसने उससे कहा कि वह कहीं और खेले और उसे परेशान न करे। सुलिंग्यू ने अपने होंठ भींचे और आवेश में लाउंज में लौट आई। फिर वह ऑनलाइन हो गई और ऑनलाइन क्या हो रहा था उस पर ध्यान देना जारी रखा। अगर कुछ भी होता तो वह समय रहते वरुण को चेतावनी दे सकती थी। लियू परिवार की जागीर में यह लियू परिवार का मुख्यालय था। हालांकि इसे एक घर कहा जाता था, वास्तव में यह एक बड़ा बगीचा था। स्पोर्ट्स कार में जगह का चक्कर लगाने में दस मिनट से ज्यादा का समय लगा। लियू निवास अपटाउन के सबसे शानदार ड्रैगन हेड डिस्ट्रिक्ट में स्थित था। इसी समय एक लग्जरी कार तेजी से लियू निवास में घुसी। घुमावदार बगीचे के दृश्यों का अनुसरण करते हुए यह झरने और कृत्रिम रॉकरी तालाब के चारों ओर चक्कर लगाया और एक उत्कृष्ट विला में पहुंचा। विला के बाहर हरियाली की भरमार थी। विला किसी प्राचीन लकड़ी के घर जैसा लग रहा था। हरे रंग का युद्ध कवच पहने कुछ गार्ड प्रवेश द्वार पर खड़े थे। वे लियू परिवार के सबसे विशिष्ट ब्लू ड्रैगन गार्ड थे। वे बहुत शक्तिशाली थे, उनमें से प्रत्येक एक उन्नत युद्ध पालतू योद्धा था। लग्जरी कार रुकी। लियू युआन वाहन से बाहर चला गया। मैं कबीले मास्टर को देखना चाहता हूं, कृपया संदेश भेजें। एक पल इंतजार करें। गार्ड घूमा और लकड़ी के विला में प्रवेश किया। एक क्षण बाद गार्ड बाहर आया और लियू युआन को इशारा किया। कबीले का मालिक अंदर आपका इंतजार कर रहा है। लियू युआन ने अपने कपड़े थोड़े ठीक किए और विला में प्रवेश किया। वह लकड़ी की सीढ़ियों से ऊपर दूसरी मंजिल पर गया और ऊपर एक मंडप में एक सफेद बालों वाला बूढ़ा आदमी बैठा देखा। वह चाय पी रहा था और शतरंज खेल रहा था। सफेद बालों वाले बूढ़े के साथ शतरंज खेलने वाला एक बैंगनी शर्ट वाला बूढ़ा आदमी था। वह छोटा था, लेकिन उसका चेहरा सुर्ख था। उसकी लंबी और संकीर्ण आंखें समय समय पर तेज से चमक उठती थीं। लियू युआन की अभिव्यक्ति थोड़ी बदल गई जब उसने बैंगनी शर्ट वाले बुजुर्ग को देखा। उन्होंने जल्दी से कहा, नमस्कार कबीले मास्टर और वरिष्ठ पर्पल ड्रैगन। बैंगनी शर्ट वाले बूढ़े ने अपना सिर थोड़ा घुमाया और उसकी ओर देखा। उनकी अभिव्यक्ति सौम्य थी और उन्होंने कहा, आह लियू युआन। वरिष्ठ, मैं आपके उत्तम स्वास्थ्य की कामना करता हूं, लियू युआन ने तुरंत कहा। कबीले का मालिक शतरंज की बिसात को ध्यान से देख रहा था। उसकी भौहें और भी सख्त हो गईं। एक क्षण के बाद उसने अचानक अपने हाथ में शतरंज का टुकड़ा ढीला कर दिया और हल्के से खांसने लगा। वह लियू युआन की ओर मुड़ा और बोला, तुम इतनी देर से यहां क्यों आए हो? लियू युआन ने अपने बगल में बैंगनी शर्ट वाले बूढ़े आदमी पर नजर डाली। वह एक पल के लिए झिझका और बोला, कबीले मास्टर, मैं आपका पालतू जानवर उधार लेना चाहूंगा। ओह! कबीले के मालिक ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं और कहा, मेरा पालतू जानवर उधार ले लो। क्या आप दूसरों से लड़ना चाहते हैं? क्या यह म्यू परिवार या किन परिवार है? लियू युआन थोड़ा शर्मिंदा दिखे और उन्होंने कहा, मैं दूसरों से नहीं लड़ रहा हूं। मैं स्टोर की स्थिति संभालने में मदद के लिए आपका पालतू जानवर उधार ले रहा हूं। एलिट लीग शुरू होने वाली है और बेस सिटी की सभी दुकानें अपनी ताकत दिखाने की पूरी कोशिश कर रही हैं। प्रतिस्पर्धा बहुत बड़ी है, इसलिए मैं। कबीले के मालिक को एक एहसास हुआ। मिलनसार भाव से उन्होंने कहा, जरूर, आप कौन सा उधार लेना चाहेंगे? क्या यह स्वॉर्ड हॉर्न फ्रॉस्ट ड्रैगन या सेवन टेल्ड स्टार फायर फॉक्स है?
यह सुनकर लियू युआन ने परेशान भाव प्रकट किया और ध्यान से कहा, कबीले मास्टर, मैं आपका आठ नरक जानवर उधार लेना चाहता हूँ। आठ नरक जानवर? कबीला स्वामी थोड़ा चौंका। उसने भौहें सिकोड़ लीं और गंभीर भाव से कहा, क्या तुम्हें यकीन है? लियू युआन कड़वाहट से मुस्कुराया। उसके पास यह कहने के अलावा कोई विकल्प नहीं था, कबीले मास्टर, ईमानदारी से कहूं तो एक पालतू जानवर की दुकान हमारे साथ प्रतिस्पर्धा कर रही है। वे उद्योग पर एकाधिकार जमाना चाहते हैं। उन्होंने पहले ही घोषणा कर दी है कि वे लीग के शीर्ष दस में प्रवेश की गारंटी दे सकते हैं। वे बेहद अहंकारी हैं। उन्होंने म्यू परिवार की लड़की को अपना प्रवक्ता बनाने और खुद को प्रचारित करने के लिए भी काम पर रखा है। यद्यपि हम म्यू परिवार के साथ काम कर रहे हैं, म्यू परिवार का एक जटिल रिश्ता है और उस लड़की की शाखा के साथ हमारा अधिक संपर्क नहीं है। अब लोंगजियांग में हर कोई इस स्टोर के बारे में जानता है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो प्राइमो का ज्यादातर बिजनेस छिन जाएगा। मेरे पास आपके दिव्य जानवर से स्टोर की अध्यक्षता करने में मदद करने का अनुरोध करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। कबीले के मुखिया ने भौहें चढ़ा लीं। उन्होंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि लोंगजियांग बेस सिटी में कोई भी पालतू जानवर की दुकान उद्योग में लियू परिवार के साथ प्रतिस्पर्धा करने की हिम्मत करेगा। वे बहुत अज्ञानी थे। अगर ऐसा है तो आप मेरी स्वॉर्ड हॉर्न फ्रॉस्ट ड्रैगन का उपयोग कर सकते हैं। आपको आठ नर्क जानवर की आवश्यकता क्यों है? कबीले के मुखिया ने अप्रसन्न भाव से कहा। आठ नर्क जानवर उसका सबसे मजबूत युद्ध पालतू जानवर था। वह आमतौर पर इसे दूसरों को नहीं दिखाते थे। इसे किसी दुकान में ले जाकर प्रदर्शनी के रूप में इस्तेमाल करना तो दूर की बात थी। लियू युआन ने कड़वाहट से मुस्कुराते हुए कहा, मुझे नहीं पता कि वह दुकान इन्फर्नो ड्रैगन कहां से लाने में कामयाब रही। उन्होंने कई लोगों को चौंकाते हुए इसे दुकान के प्रवेश द्वार पर रख दिया है। यदि ऐसा नहीं होता तो मैं अपने तरीकों और वर्षों में बनाए गए कनेक्शनों का उपयोग करके उन्हें पीड़ित करने में सक्षम होता। एक इन्फर्नो ड्रैगन? एह! न केवल कबीले का मालिक हैरान रह गया, बल्कि उसके बगल में बैंगनी शर्ट वाले बुजुर्ग ने भी शतरंज की बिसात से अपनी नजरें फेर लीं। जब उसने लियू युआन को गंभीरता से देखा तो उसकी लंबी और संकीर्ण आंखों में आश्चर्य के संकेत दिखाई दिए। दो शीर्षक विशेषज्ञों की घूरती निगाहें लियू युआन पर भारी पड़ गईं। उसे अपनी पीठ पर ठंडा पसीना बहता हुआ महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था जैसे उसके दिल के सारे राज पूरी तरह खुल गए हों। उसने अपने विचारों को उजागर करने से बचने के लिए जल्दी से अपना सिर नीचे कर लिया। वह उनकी नजरों का सामना करने से भी डरता था। क्या आपको यकीन है? जब कबीले के मालिक ने लियू युआन को घूरकर देखा तो उसकी निगाहें तेज हो गईं। लियू युआन ने कांपती आवाज में कहा, बिल्कुल। सबूत के तौर पर मेरे पास एक वीडियो है, मुझे दे दो। कबीले के मालिक ने अपना हाथ बढ़ाया। लियू युआन ने जल्दी से अपना फोन निकाला और नेट पर वीडियो चलाया। फिर उसने इसे दोनों हाथों से कबीले के मालिक को सौंप दिया। कबीले के मालिक ने उसे ले लिया और अपने पुराने दोस्त पर्पल ड्रैगन को उसकी ओर देखते हुए देखा। उसने उपकरण नीचे कर दिया ताकि वे दोनों उसे देख सकें।
जल्द ही स्क्रीन पर एक दृश्य दिखाई दिया। जब उन्होंने स्क्रीन पर जीव को देखा तो उनके हाव भाव थोड़े बदल गए। यह वास्तव में एक इन्फर्नो ड्रैगन था। ऐसा दुर्लभ शीर्ष श्रेणी का ड्रैगन वास्तव में लोंगजियांग बेस सिटी में दिखाई दिया था। कबीले के मुखिया का चेहरा काला पड़ गया। उन्होंने लोंगजियांग बेस सिटी में ऐसे किसी पालतू जानवर के दिखने की कोई खबर नहीं सुनी थी। ठीक है, भले ही अन्य परिवार समाचार को बंद करना चाहते हों, उन्होंने विभिन्न परिवारों में जो जासूस लगाए थे, उन्हें जानकारी वापस भेजने में सक्षम होना चाहिए। यह दुकान कौन चला रहा है? ठीक है, वर्तमान जांच के अनुसार यह सु उपनाम वाला एक युवक है। उसके पीछे कौन है, इसका हमें अभी तक पता नहीं चला है। हालांकि मैंने जांच में मदद के लिए शहर सरकार के लोगों से संपर्क किया है। हालांकि वे इस युवक से सावधान दिख रहे हैं। वे एक शब्द भी नहीं कहेंगे। क्या ऐसा है? कबीला स्वामी थोड़ा चौंका और भौहें चढ़ गईं। सु यदि यह किन परिवार या म्यू परिवार होता तो जिन लोगों को उसने शहर की सरकार में नियुक्त किया था, वे उनके लिए कवर करने में मदद नहीं करते। आखिरकार उनका लियू परिवार भी लोंगजियांग बेस सिटी में था। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई बाहरी ताकत हमारे लोंगजियांग बेस सिटी में हस्तक्षेप करना चाहती हो? कबीले के मालिक की आंखों में ठंडी रोशनी चमक उठी। लोंगजियांग बेस सिटी में स्थिति पहले से ही ठीक थी। आमतौर पर कोई बाहरी ताकत हस्तक्षेप नहीं करेगी। यदि वे ऐसा करते भी तो उन्हें भगा दिया जाता। लेकिन इस बार दूसरा पक्ष उनके लियू परिवार को निशाना बनाता दिख रहा है। अचानक प्रकट हुई इस पालतू जानवर की दुकान ने लियू परिवार का पालतू जानवर की दुकान का व्यवसाय छीन लिया था। यह एक ऐसा व्यवसाय था जिसने अन्य परिवारों के खिलाफ उनकी लड़ाई में खून की कीमत चुकाई। किसी की हिम्मत कैसे हुई बाघ से भोजन छीनने की? अगर वह लोंगजियांग में एक पालतू जानवर की दुकान खोलना चाहता है तो उसे पहले मुझसे लियू तियानजोंग से पूछना होगा। कबीले के मालिक ने फुसफुसाया और एक शक्तिशाली आभा उत्सर्जित करते हुए अपनी आंखें खोली। Crack crack. उसने अपना हाथ उठाया और उसकी उंगलियां तलवार की तरह शून्य में छेद गईं। एक काला भंवर धीरे धीरे प्रकट हुआ और बड़ा होता गया। उसमें से एक भयानक और गहरी आभा फैल गई। लियू युआन को आसपास के तापमान में भारी गिरावट महसूस हुई, जैसे कि वह जमने वाला हो। उसका हृदय अनियंत्रित रूप से कांप उठा क्योंकि वह जानता था कि कबीले के स्वामी ने किस राक्षस को बुलाया है। आठ नर्क जानवर। यह नौवें दर्जे के राक्षस प्रकार का पालतू जानवर था। ऐसा कहा गया था कि इस आठ नर्क जानवर में बीस्ट किंग्स की वंशावली थी। यदि उन्हें उनके चरम तक पहुंचाया जाता तो इस बात की बहुत कम संभावना थी कि वे बीस्ट किंग्स के रूप में विकसित हो जाएं। मूल्य के संदर्भ में यह आठ नर्क जानवर लगभग इन्फर्नो ड्रैगन के बराबर था। हालांकि यह आठ नर्क जानवर पहले से ही अपने चरम पर था। स्टोर के प्रवेश द्वार पर इन्फर्नो ड्रैगन अभी हाल ही में परिपक्व हुआ वयस्क था। यदि दोनों पालतू जानवरों को एक साथ रखा जाता है तो इन्फर्नो ड्रैगन आठ नर्क जानवर के सामने एक बच्चे की तरह होगा जो अपने चरम पर था। सम्मानित स्थान से एक ठंडी और भयावह आभा निकली। एक विशाल क्रूर जानवर धीरे धीरे नीचे आया और मंडप के बाहर हवा में तैरने लगा। उसकी हरकतें बेहद कोमल और धीमी थीं, मानो उसे अपनी ताकत के थोड़े से प्रयास से विला को नष्ट करने का डर हो। लियू युआन ने ठंडी और क्रूर आंखों की जोड़ी को देखा और महसूस किया कि उसका दिल बेतहाशा धड़क रहा है।
हालाँकि वह जानता था कि उसका कबीले का मालिक उसके पक्ष में था और उसे नियंत्रित करने वाला कोई था, फिर भी इस चरम राक्षस प्रकार के पालतू जानवर की हत्या की आभा अभी भी बहुत मज़बूत थी। उसे लगा कि उसे किसी भी वक्त मारा जा सकता है। मंडप के नीचे ब्लू ड्रैगन गार्ड ज़मीन पर घुटनों के बल बैठे थे और आठ नर्क जानवर के प्रति बेहद सम्मानजनक थे। यह आठ नर्क जानवर सिर्फ़ एक पालतू जानवर नहीं था, बल्कि यह अत्यधिक बुद्धिमान भी था। इसे परिवार में बहुत ऊँचा दर्जा प्राप्त था। यहाँ तक कि परिवार के उच्च वर्ग को भी इसका आदरपूर्वक स्वागत करना पड़ा। मैं तुम्हें ब्लैकनेदर उधार दूँगा। मुझे निराश मत करो। लियू तियानजोंग ने ठंडे स्वर में कहा। ब्लैकनेदर वह नाम था जो उन्होंने आठ नर्क जानवर को दिया था। लियू युआन का शरीर कांप उठा और उसने तुरंत कहा, मैं आपकी उम्मीदों को निराश नहीं करूँगा। बगल में बैठे बैंगनी शर्ट वाले बुज़ुर्ग ने एट हेल बीस्ट की ओर देखा और मुस्कुराते हुए कहा, हमें आखिरी बार मिले हुए कुछ साल हो गए हैं। भाई लियू के ब्लैकनेदर की आभा काफ़ी बढ़ गई है। इसे चरम पर पहुँचना चाहिए था, है ना? यह अभी भी जल्दी है, लियू तियानजोंग ने उदासीनता से उत्तर दिया। बैंगनी रंग का बूढ़ा आदमी मुस्कुराया और और कुछ नहीं कहा। मैं शहर सरकार से पूछूँगा। मैं देखना चाहता हूँ कि उनमें किस तरह का दम है। हमारे लियू परिवार के जासूसों की आँखों पर पर्दा डालने के लिए उन्होंने कितना पैसा खर्च किया। क्या इतने वर्षों के सहयोग के बावजूद वे अंधे हैं? लियू तियानजोंग ने अपनी आँखों में गुस्से का संकेत देते हुए व्यंग्य किया। लियू युआन कांप रहा था और बोलने की हिम्मत नहीं कर रहा था। तुम जा सकते हो। हाँ कबीले मास्टर। धन्यवाद, कबीले मास्टर, लियू युआन ने पलटकर बैंगनी शर्ट वाले बुज़ुर्ग से कहा, सीनियर पर्पल ड्रैगन, मैं पहले छुट्टी लूँगा। ज़रूर। बैंगनी शर्ट वाला बुज़ुर्ग मुस्कुराया। लियू युआन ने अपना सिर नीचे कर लिया और पीछे हट गए। जब वह मंडप के नीचे पहुँचा तो उसने अपना सिर उठाया और हवा में खूंखार जानवर को देखा। उसका दिल कांप उठा जब उसने आदरपूर्वक कहा, सीनियर ब्लैकनेदर, और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से आगे उसके मन में एक ठंडा और गहरा विचार आया। लियू युआन ने एक और शब्द कहने की हिम्मत नहीं की। वह कबीले के मालिक का सामना करने से भी अधिक इस आठ नर्क जानवर से डरता था। आखिरकार यह एक जानवर था और सबसे क्रूर राक्षस प्रकार का पालतू जानवर था। उनके द्वारा अपने स्वामियों को निगलने के मामले आम थे, दूसरों की तो बात ही छोड़ दें। अपनी लग्जरी कार में सवार होने के बाद उन्होंने ड्राइवर को स्टोर पर लौटने का निर्देश दिया। जानवर आसमान में उठा और लग्जरी कार के पीछे पीछे चला। आठ हेल बीस्ट को जाते हुए देखने के बाद बैंगनी शर्ट वाले बुज़ुर्ग ने अपनी निगाहें हटा ली और लियू तियानजोंग से कहा, इस दुकान को इन्फर्नो ड्रैगन कैसे मिला? इसके पीछे का कारण शायद सरल नहीं है। गॉड्स ट्रेडिंग पवेलियन के हालिया निवेश में ड्रैगन लेन देन की कोई खबर नहीं आई है। आपको सावधान रहना चाहिए और इसकी पूरी जाँच करनी चाहिए। लियू तियानजोंग ने उसकी ओर देखा और थोड़ा सिर हिलाया। बिल्कुल, यदि वे लोंगजियांग बेस सिटी पर आक्रमण करने का साहस करते हैं तो स्थानीय गुट होने पर शहर की सरकार कुछ नहीं करेगी। अगर वे बाहरी हैं तो मैं देखना चाहता हूँ कि वे कहाँ से हैं।
उन्होंने झो परिवार और ये परिवार से परेशानी नहीं चाहिए है, इसके बजाय उन्होंने मेरे लियू परिवार को निशाना बनाया। क्या उन्हें लगता है कि लियू परिवार को धमकाना सबसे आसान है? बैंगनी शर्ट वाले बुजुर्ग की आंखें चमक उठीं और उन्होंने कहा, क्या आप चाहते हैं कि मैं कल आपको देखूं? लियू तियानजोंग ने उसकी ओर देखा। उसके पास छिपाने के लिए या इस पुराने दोस्त के सामने मजबूत मोर्चा खोलने के लिए कुछ भी नहीं था। हालांकि वह अपने दिल में क्रोधित था, फिर भी जब उसने इन्फर्नो ड्रैगन को देखा तो उसके मन में कुछ शंकाएं थीं। उसके क्रोध के कारण, उतावलेपन के कारण एक पारिवारिक वंश का सौ वर्षों तक टिकना असंभव हो गया। तो फिर मुझे तुम्हें परेशान करना पड़ेगा। जब तुम वापस आओगे तो मैं तुम्हें पेय पिलाऊंगा। तो चलिए ड्रैगन मैरो लिक्विड की वह बोतल पीते हैं। बूढ़े आदमी, आपकी नजर इस पर बहुत पहले से रही होगी। हाँ हाँ। दुकान के बाहर जैसे जैसे समय बीतता गया और अधिक लोग एकत्र होते गए। विज्ञापन के तीन घंटे बाद रात नौ बजे वरुण को पता चला कि स्टोर के सभी नर्सिंग पेन और उन्नत भंडारण स्थान भरे हुए थे। सिस्टम के अनुरोध के अनुसार स्टोर में पालतू जानवरों को केवल नर्सिंग पेन और भंडारण स्थानों में ही संग्रहित किया जा सकता है। वह अब और मेहमानों का स्वागत नहीं कर सकता था। तब जाकर वरुण को होश आया। उन्होंने अभिलेखों को पलटा और अभिलेखों की एक सघन सूची देखी। कुछ ही समय में इतने सारे लोग वहां मौजूद थे। वरुण ने ऊर्जा राजस्व पर एक और नजर डाली। आठ लाख चालीस हजार ऊर्जा, एक हजार एक सौ ग्यारह। वरुण को याद आया कि स्टोर को अपग्रेड करने के बाद केवल चार लाख ऊर्जा बची थी। दूसरे शब्दों में उसने एक दिन में ऊर्जा दोगुनी कर दी थी। एक दिन में चार लाख ऊर्जा। यदि उसके पास चार लाख ऊर्जा बिंदु थे तो यह चालीस मिलियन सूक्ष्म सिक्कों के बराबर था। और ऐसा केवल इसलिए हुआ क्योंकि उसने अपने स्टोर की भंडारण सीमा पार कर ली थी। अन्यथा वह अभी भी अधिक राजस्व एकत्र करना जारी रख सकता है। वरुण ने रिकॉर्ड खंगाले और पाया कि ज्यादातर लोगों ने साधारण प्रशिक्षण को चुना। केवल आठ ही ऐसे थे जिन्होंने व्यावसायिक प्रशिक्षण का अनुरोध किया था। उनमें से पांच ने शीर्ष एक सौ कॉम्बो का चयन किया था। शीर्ष एक सौ कॉम्बो में पेशेवर प्रशिक्षण के अलावा उन्हें कुछ पालतू भोजन भी खरीदना पड़ा। लागत सामान्य व्यावसायिक प्रशिक्षण की तुलना में दोगुना थी। यह लगभग दो मिलियन था। हालांकि बाद में पालतू भोजन धीरे धीरे बेचा जाने लगा और फिलहाल केवल कॉम्बो बिल के तहत दर्ज किया गया था। लेन देन नहीं हुआ था। इसके अलावा लियू पिंग की 10 मिलियन की जमा राशि में से 9 मिलियन जो उन्हें पहले प्राप्त हुई थी ऊर्जा में परिवर्तित नहीं की गई क्योंकि उन्होंने स्टोर की सेवाओं का उपयोग नहीं किया था। व्यावसायिक प्रशिक्षण के कारण केवल 10 लाख अंक ऊर्जा परिवर्तित हुई। शेष 9 मिलियन अभी भी उसके खातों में सूक्ष्म सिक्कों के रूप में थे। यह वरुण द्वारा लियू पिंग के लिए एस्क्रो में रखने के बराबर था। बाद में फीडिंग और प्रशिक्षण के बाद सिक्कों को काट लिया जाएगा और ऊर्जा में परिवर्तित कर दिया जाएगा। स्टोर में कोटा के साथ यदि वे सभी पेशेवर प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं तो एक दिन में प्राप्त राशि बहुत अधिक होगी।
वरुण को इतने त्वरित प्रभाव देखने की उम्मीद नहीं थी। अभी केवल एक दिन ही हुआ था और उसे पहले ही चार लाख ऊर्जा अंक प्राप्त हो चुके थे, जो बड़ी संख्या में सामान्य प्रशिक्षण का परिणाम था। यदि व्यावसायिक प्रशिक्षण को चुनने वाले लोगों की संख्या में वृद्धि होगी तो वह अधिक ऊर्जा अर्जित करेगा। प्रतिदिन चार सौ शून्य शून्य शून्य। यदि यह दस दिन का है तो यह चार शून्य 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 होगा। केवल एक शून्य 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 ऊर्जा के साथ स्पिरिट पूल को उन्नत किया जाएगा। उस समय मेरे पास एक बीस्ट किंग को पालने का उच्च मौका होगा। वरुण की आंखें चमक उठीं। वह उत्साहित था। बॉस, मैं सामान्य प्रशिक्षण चुनता हूं। काउंटर के सामने एक युवा ग्राहक ने परिष्कृत ढंग से कहा। वरुण को होश आ गया। उसने उसकी ओर देखा और क्षमा मांगते हुए कहा, क्षमा करें, हम आज अधिकतम क्षमता तक पहुंच गए हैं। कृपया कल फिर आए। मैं वास्तव में माफी चाहता हूं। अधिकतम योग्यता। युवक स्तब्ध रह गया। वरुण की बात सुनकर पीछे लाइन में खड़े लोग हैरान रह गए। कतार में बहुत सारे लोग थे और अभी भी जल्दी थी। यह केवल नौ प्लस था, लेकिन अधिकतम क्षमता का दावा किया गया था और स्टोर अब पालतू जानवरों को स्वीकार नहीं कर रहा था। एक पालतू जानवर की दुकान का मालिक दरवाजा बंद कर देगा और ग्राहकों को मना कर देगा। मुझे माफ करें, कृपया वापस जाएं। वरुण ने थोड़ा झुककर माफी मांगी। आखिरकार उसने उन्हें बिना कुछ लिए कतार में लगने दिया था। वरुण के रवैये को देखकर गुस्साए कुछ लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहें। अगर यह कोई और दुकान होती तो वे चिल्लाते, लेकिन यहां इन्फर्नो ड्रैगन का खतरा बहुत बड़ा था। यह कोई साधारण दुकान नहीं थी। यदि बाद में उन्होंने इस स्टोर के मालिक को नाराज कर दिया और उस इन्फर्नो ड्रैगन ने उन्हें काट लिया तो वे मर जाएंगे। इसके अलावा यह मलिन बस्तियां थीं, कोई स्थिर उपनगर नहीं। अगर सचमुच कुछ हो गया तो जिम्मेदार कौन होगा? कोई बात नहीं, चल दर। बॉस, आप कल कितने बजे खुल रहे हैं? आप प्रतिदिन कितने लोगों को समायोजित कर सकते हैं? मैं अगली बार पहले आऊंगा। कुछ चले गए जबकि अन्य ने वरुण से कल स्टोर खुलने के समय के बारे में पूछा। सवाल सुनकर वरुण दंग रह गए। वह वास्तव में खुलने का सटीक समय नहीं जानता था, या यूं कहें कि यह इस बात पर निर्भर करता था कि वह किस समय उठा। वह कब उठेगा उसे निश्चित रूप से पता नहीं था। आखिरकार उन्हें रात में पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करने के लिए ओवरटाइम काम करना पड़ता था। इस तरह जब वह अगले दिन प्रशिक्षित पालतू जानवरों को लौटाएगा तो वह नए पालतू जानवरों के लिए जगह बनाने में सक्षम होगा। स्टोर खुलने का समय सुबह लगभग दस बजे, वरुण ने अनुमान लगाया और अनिश्चित रूप से कहा। वरुण का अनिश्चित स्वर सुनकर कुछ लोग अवाक रह गए। यदि दरवाजे पर अजगर न होता तो उन्होंने सोचा होता कि दुकान अविश्वसनीय है। तांग रुयान, मेहमानों को बाहर भेजो, वरुण ने टैंग रुयान को बताया। तांग रुयान ने वरुण की ओर ऐसे देखा जैसे वह किसी मूर्ख को देख रही हो। क्या वह वही व्यक्ति नहीं था जो पैसे कमाने के लिए दुकान खोलने के लिए छटपटा रहा था? अब वह आराम कर रहा था जब केवल नौ बजे थे। क्या आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं?
अब तक वह किसी ऐसे व्यक्ति से नहीं मिली थी जो उसे पहचानता हो। उसने पूरे दिन वरुण के लिए बिना कुछ लिए काम किया था। उसने कल्पना की कि यदि वह थोड़ी देर और टिकी रही तो वह किसी ऐसे व्यक्ति से मिल सकेगी जिसकी पैनी नजर होगी। हालांकि वरुण ने कहा कि वे दिन के लिए बंद कर रहे थे। आप इतनी कम उम्र में इतनी जल्दी आराम कर रहे हैं। क्या आपकी किडनी कमजोर है? वह गुस्से में थी, लेकिन उसने भड़कने की हिम्मत नहीं की। वह चुपचाप रूठकर ग्राहकों को एक एक करके भेज देती थी। उसे ये जाहिल लोग बिल्कुल पसंद नहीं थे। जब वे जाने वाले थे तो उनमें से कुछ ने तांग रुयान के संपर्क विवरण भी मांगे, लेकिन उसने उन पर नजरें घुमा ली। आप मुझे पहचानते भी नहीं, और फिर भी आपको मेरा संपर्क नंबर चाहिए। हाँ था पाई। भैया, ये दुकान काफी बड़ी नहीं है, यह फिर से क्यों भर गया है? सुलिंग्यू करीब आई और असमंजस में वरुण की ओर देखा। आप नहीं समझे। वापस जाओ और आराम करो। आप सुलिंग्यू जो बहस करना चाहता था, को वो गुआनशेंग ने खींच लिया। ऐसा कम ही होता था कि वरुण ने स्टोर जल्दी बंद कर दिया हो, इससे वो गुआनशेंग बहुत खुश हुआ। उन्हें इसकी परवाह नहीं थी कि वरुण ने पैसा कमाया या नहीं। वैसे भी वरुण ने उसे सुलिंग्यू को पढ़ाने का काम दिया था। जब तक वह मिशन पूरा कर लेगा, वह जा सकेगा। यदि स्टोर जल्दी बंद हो जाता तो उसके पास सुलिंग्यू को पढ़ाने के लिए अधिक समय होता, ताकि उसे इस स्टोर में अपना समय बर्बाद करने की आवश्यकता न पड़े। जब स्टोर के सभी ग्राहक चले गए तो वरुण स्टोर के बाहर पहुंचे। उसने जो देखा उससे वह चौंक गया। पहले शांत और खाली सड़क अब लोगों से भरी हुई थी। दूर कई लोग अपने फोन से तस्वीरें ले रहे थे। वरुण ने अपनी असाधारण दृष्टि से देख लिया कि उनमें कुछ कैमरे भी थे। वे पत्रकार थे। क्या जबरदस्त असर! वरुण को उम्मीद नहीं थी कि विज्ञापन इतनी जल्दी असर दिखाएगा। इसका प्रचार आज ही किया गया था और पहले से ही बहुत सारे लोग मौजूद थे। क्या कल और कुछ नहीं होगा? उसे तुरंत अधिक दबाव महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था कि उसे जल्दी करनी होगी और पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करना होगा। क्षमता कल फिर से भर जाएगी। हालांकि कल के बाद वह स्पिरिट पूल को उन्नत करने के लिए पर्याप्त ऊर्जा जमा करने में सक्षम होगा। वरुण ने अपना हाथ हिलाया और इन्फर्नो ड्रैगन को प्रवेश करने के लिए संदेश भेजा। इन्फर्नो ड्रैगन ने अपना शरीर हिलाया और फुंफकारने लगा। वह अपने चारों ओर एकत्रित चींटियों से असंतुष्ट था। हालांकि वरुण की बाधाओं के कारण यह उन पर हमला नहीं कर सका। यह केवल उन्हें मक्खियों की तरह अपने चारों ओर मंडराने दे सकता था। बूम बूम। वह घूमा और दुकान में चला गया। सड़कों पर जमा भीड़ ने जब इन्फर्नो ड्रैगन को चलते देखा तो चिल्ला उठे। सामने खड़े कुछ साहसी लोग डर के मारे पीले पड़ गए और तेजी से पीछे हट गए। जब उन्हें एहसास हुआ कि इन्फर्नो ड्रैगन घूमकर दुकान में घुस गया है तो हैरान लोगों को थोड़ी राहत मिली। उसने इन्फर्नो ड्रैगन को क्यों छीन लिया? मैंने पर्याप्त नहीं देखा है। क्या चल रहा है? दुकान में पहले बहुत सारे लोग थे। कुछ हुआ क्या? मैंने सुना है कि स्टोर अपनी अधिकतम क्षमता तक पहुंच गया है और दिन भर के लिए बंद है। यह कल खुलेगा। अधिकतम योग्यता। दिन के लिए बंद। क्या बात है, अभी क्या समय हुआ है?
बिल्कुल नहीं। मैं विज्ञापन देखकर ही यहाँ आया हूँ। क्या म्यू शुआंगवान का विज्ञापन आज लॉन्च नहीं हुआ? यह दुकान वास्तव में प्रचार के दिन ही बंद हो गई। वैसे वे कल कितने बजे खुलेंगे? कौन जानता है? कोई नोटिस नहीं है। भीड़ चर्चा करने लगी। जब उन्होंने देखा कि दुकान का दरवाजा बंद है तो जिन लोगों को अभी अभी पता चला था कि क्या हुआ था, उनमें से कुछ को यह भी पता चला कि दुकान उस दिन के लिए बंद थी। ऐसी जीवंत स्थिति में वह बिना कुछ कहे दिन भर के लिए बंद हो गए। हर कोई अवाक रह गया। क्या बॉस बहुत ज्यादा इरादतन नहीं था? भीड़ में कुछ लोग एकत्र हो गए। ओल्ड जो, हमें देर हो गई लगती है। मैंने बस कुछ लोगों से पूछा जो अंदर से बाहर आए थे। उन्होंने कहा कि यह आज के लिए बंद है और कल खुलेगा। बिल्कुल नहीं। मेरे लिए यहां तक पहुंचना आसान नहीं था। मैंने आज रात पारिवारिक बैठक भी रद्द कर दी। इस दुकान में क्या हो रहा है? प्रवेश द्वार पर बहुत सारे लोग एकत्र हैं। उनकी इस तरह दरवाजा बंद करने की हिम्मत कैसे हुई? क्या वे पैसा नहीं कमाना चाहते? लोग असमंजस में एक दूसरे की ओर देखने लगे। उनके लिए अपटाउन से भागना आसान नहीं था, लेकिन उन्हें बस एक बंद दरवाजा मिला। भूल जाओ, मैं कल वापस आऊंगा। ओल्ड झो, मैं कल सुबह जल्दी आऊंगा। मैं आपके लिए एक अच्छी सीट आरक्षित करूंगा, युवक में से एक ने कहा। ओल्ड झो नामक युवक ने उसकी ओर देखा और उसके कंधे को थपथपाया। धन्यवाद। इतना कहने के बाद उसकी नजर दुकान के दरवाजे के साइन पर पड़ी। इस दुकान का स्वभाव सचमुच बहुत अच्छा है। ऐसी जर्जर बस्ती में यह न सिर्फ खुला है, बल्कि इसी तरह कारोबार भी करता है। इसने मेरे क्षितिज को व्यापक रूप से विस्तृत कर दिया है। जैसे जैसे समय बीतता गया, दुकान के बाहर जमा लोग धीरे धीरे तितर बितर हो गए। कुछ लोग सीधे अपटाउन वापस चले गए, जबकि कुछ पास के होटलों में रुके। इस सड़क पर मौजूद कुछ रेस्तरां और अन्य दुकानों ने ऐसा दृश्य पहले कभी नहीं देखा था। वे सभी रेस्तरां या होटल में बदल गए थे और अपटाउन के मेहमानों के लिए अपने कमरे किराए पर ले लिए थे। सड़क पर हर कोई जानता था कि इस सड़क पर एक बड़ा शॉट सामने आया है और उन्हें इससे फायदा भी हुआ था। दिन के लिए बंद होना एक बहुत ही सामान्य बात थी, लेकिन जब यह पिक्सी पेट स्टोर द्वारा किया गया था, जिस पर आज बहुत अधिक ध्यान दिया गया था, यह एक बार फिर लोंगजियांग के इंट्रानेट पर ट्रेंड कर रहा था। कुछ दर्शक जो वहां नहीं पहुंचे थे या जो तेजी से आगे बढ़ रहे थे, वे इस खबर से स्तब्ध रह गए। अभी केवल नौ बजे थे और पिक्सी पेट स्टोर, जो लोगों से खचाखच भरा हुआ था, ने दिन भर के लिए अपने दरवाजे बंद कर दिए थे। क्या पैसा चूस गया? पहले कई प्लेटफार्मों पर विज्ञापनों की एक विशाल श्रृंखला होती थी। इसे सभी लोकप्रिय नाटकों के दौरान प्रसारित किया गया था। उन्होंने सोचा था कि इतना बड़ा हंगामा खड़ा करने के बाद वे अधिक पैसा कमाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे, लेकिन अब इसके प्रचार के बाद ही दुकान दिन भर के लिए बंद हो गई थी। यह बॉस अपने काम की दिनचर्या को लेकर बहुत खास था। समाचार के नीचे मौजूद मीडिया द्वारा कैद किया गया एक दृश्य था। दुकान के बाहर लोगों का समुद्र था और यह किसी संगीत कार्यक्रम से भी अधिक जीवंत था। ऐसी जीवंत स्थिति में अन्य दुकानों के लिए पूरी रात अपनी दुकान खुली रखना सामान्य बात थी। यदि उन्होंने भाग्य कमाने के लिए लोकप्रियता का लाभ नहीं उठाया तो क्या वे अवसर को बर्बाद नहीं कर रहे होंगे?
फिर भी इस दुकान ने दिन भर के लिए बंद करने का निर्णय लिया। इसने सभी ग्राहकों के उत्साह को खारिज कर दिया। आप ठंडे और हृदयहीन हैं और अत्यधिक दृढ़ इच्छा शक्ति वाले हैं। प्राइमो, मुख्य दुकान पर एक लग्जरी कार धीरे धीरे आगे बढ़ी। दरवाजे पर मौजूद सर्विस स्टाफ ने तुरंत अपने बॉस की लाइसेंस प्लेट को पहचान लिया। उन्होंने दरवाजा खोलने के लिए जल्दी की। वाह! रात के आकाश से अचानक एक तूफान उतरा, जिसके पीछे एक भयंकर विशाल छाया आई। कुछ स्टाफ सदस्य जो अपने बॉस को लेने गए थे, वे सभी डरे हुए थे। उनमें से कुछ जमीन पर गिर पड़े, उनके चेहरे पीले पड़ गए और उनकी पैंट पहले से ही गीली हो गई थी। बूम! विशाल जानवर दरवाजे पर उतरा और अपनी ठंडी और क्रूर आंखों से लियू युआन को देखा। उसने अपने फैले हुए पंजे और पंख पीछे खींच लिए और जमीन पर लेटते ही अपने शरीर को हिलाया। उसका एक खूनी मुंह हल्की सी जम्हाई ले रहा था। उसकी जम्हाई के साथ तेज बदबू भी आई। लियू युआन ने अपने चेहरे पर कोई आश्चर्य दिखाने की इच्छा को रोक लिया। अपने दिल में डर को छिपाते हुए उसने मुस्कुराते हुए अपने हाथ जोड़ लिए। सीनियर ब्लैकनेदर, दुकान ने आपके लिए एक विशेष स्थान तैयार किया है। क्या मैं तुम्हें आराम करने के लिए दुकान में आमंत्रित कर सकता हूं? मैं यहां ठहरूंगा। मैं उन जगहों का आदी नहीं हूं जो आप इंसान बनाते हैं। आठ नर्क जानवर ने अपने विचार प्रसारित किए। उनका स्वभाव आलसी और ठंडा था। लियू युआन ने इसे देखा और जान लिया कि यह इंसानों की तरह शब्दों का उच्चारण नहीं करता। इसे मनाने की हिम्मत न करते हुए उसने अपने हाथ पकड़ लिए और कहा, तब मुझे सीनियर ब्लैकनेदर को अगले कुछ दिनों तक यहीं आराम करने के लिए परेशान करना होगा। अगर आपको किसी ने परेशान किया है तो कृपया क्षमा करें। आखिरकार यह आधार शहर है। आठ नर्क जानवर ने खर्राटे लेते हुए उसकी ओर देखा। वह उससे परेशान नहीं हो सकता था। वह जमीन पर लेट गया और आराम करने के लिए अपनी आंखें बंद कर लीं। लियू युआन की अभिव्यक्ति कठोर थी, लेकिन उसने एक और शब्द कहने की हिम्मत नहीं की। उसने सोचा कि कबीले के मालिक ने पहले ही इस राक्षस को निर्देश दे दिया है। यदि नहीं तो बाद की उग्रता से इस दुकान में जो हंगामा हो सकता है वह केवल उसके लिए परेशानी लाएगा। सावधानी बरतते हुए उसने आसपास की सुरक्षा के लिए लोगों को भेजने का फैसला किया, कहीं ऐसा न हो कि कोई बहुत करीब आ जाए और जानवर को परेशान कर दे। लियू युआन का चेहरा डूब गया। जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो कुछ सर्विस स्टाफ के सदस्य डर के मारे अपनी पैंट में पेशाब कर रहे थे। उसने उन्हें डांटा, उठो तुम सब, अपने आप को देखो। कुछ स्टाफ सहयोगियों के चेहरे पर भय स्पष्ट रूप से अंकित था। ऐसा लगा जैसे उनकी आत्माएं उनके शरीर से बाहर निकल गई हों। इसी समय सुपरवाइजर जैसा दिखने वाला एक व्यक्ति दुकान से बाहर भागा। उसने आठ नर्क जानवर पर एक नजर चुराई। यह अफवाह थी कि लियू परिवार के कबीले के मालिक के पास ऐसा कोई पालतू जानवर था। उसके मन में कुछ अनुमान थे क्योंकि उसने अपने डर पर काबू रखा और लियू युआन से मिलने के लिए दौड़ लगा दी। प्रबंधक, यह क्या है?
यह सीनियर ब्लैकनेदर है, जो कबीले के मालिक का पालतू पालतू जानवर है। मैंने उन्हें किले पर कब्जा करने के लिए विशेष रूप से आमंत्रित किया है, लियू युआन ने कहा। पर्यवेक्षक ने राहत की सांस ली और ध्यान से उस दुष्ट जानवर को देखा जो गहरी नींद में सो रहा था। यह देखकर कि इसमें कोई गड़बड़ी नहीं हुई, वह लियू युआन के पास गया और उसके कान में फुसफुसाया, प्रबंधक, पिक्सी पेट स्टोर जो हमसे व्यवसाय छीन रहा था वह बंद हो गया है। लियू युआन स्तब्ध रह गया। यह बंद है? हाँ, इस वीडियो को देखो। पर्यवेक्षक ने अपना फोन लियू युआन को सौंप दिया। लियू युआन ने एक पल के लिए इसे देखा और थोड़ा स्तब्ध रह गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि यह दुकान मालिक क्या कर रहा है। इतने सारे लोगों के एकत्र होने के कारण वे वास्तव में दिन के लिए बंद हो गए थे। क्या ऐसा हो सकता है? स्टोर में कुछ हुआ हो? या क्या वह अंतरिक्ष में उनके सामने झुक रहा था? वह गहरी सोच में डूब गया। चाहे जो भी संभावना हो, यह उसके लिए अच्छी बात थी। हालाँकि तब तक झुकने में बहुत देर हो चुकी थी। आइए पहले स्टोर में प्रवेश करें। प्रत्येक स्टोर के प्रबंधकों को तुरंत एक संदेश भेजें। हम बाद में एक वीडियो कॉन्फ्रेंस करेंगे, लियू युआन ने चलते हुए कहा। पर्यवेक्षक सम्मानपूर्वक उसके साथ गया और कुछ स्टाफ सदस्यों को उनके पास से गुजरते हुए डांटा, आप अभी भी मूर्खों की तरह वहाँ क्यों बैठे हैं? क्या आप काफी शर्मिंदा नहीं हैं? जल्दी करो और अपने कपड़े बदलो। यदि आप दोबारा ऐसा दृश्य बनाते हैं तो अपना सामान पैक करने और जाने के लिए तैयार रहें। नौकरी से निकाले जाने की आशंका से कर्मचारी सहम गए। वे झट से उठे और उदास होकर भाग गए। दुकान में प्रवेश करने के बाद लियू युआन तेज और निर्णायक था। उन्होंने तुरंत अपने बगल के पर्यवेक्षक से कहा, चूँकि यह दुकान पहले ही बंद हो गई है, इसलिए तुरंत किसी को भेजें और प्रचार बढ़ाएँ। उन ग्राहकों को हमारी दुकान की ओर निर्देशित करें। यदि वे व्यवसाय नहीं करना चुनते हैं तो हमें कोई आपत्ति नहीं है। मैंने पहले ही किसी को भेज दिया है, पर्यवेक्षक ने सम्मानपूर्वक कहा। अब आठ नर्क जानवर हमारी दुकान के प्रवेश द्वार पर कब्जा कर रहे हैं। यह एक प्रमोशन सेलिंग पॉइंट है। किसी को राहगीर होने का नाटक करने और उसका वीडियो पोस्ट करने के लिए भेजना याद रखें। इसके अलावा प्लेटफार्मों पर प्रचार बंद न करें। हाँ, जहाँ तक नए कॉम्बो का सवाल है, चूँकि वे शीर्ष दस की गारंटी दे रहे हैं, आइए स्तर बढ़ाएँ और शीर्ष पचास के लिए स्थानों को बढ़ावा दें। यदि यह काम नहीं करता है तो हम इसकी भरपाई के लिए अन्य लाभों का उपयोग करेंगे। चाहे कुछ भी हो, हमें उनसे आगे निकलना है। लियू युआन की आँखें शातिर हो गईं। अपनी गारंटीशुदा रैंकिंग पेशकश के साथ आगे बढ़ना कुछ ऐसा था जिसे वे बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। वह पहले से ही उनके गारंटीशुदा टॉप पचास पैकेज को लेकर काफी दबाव में था। दूसरे पक्ष ने कहा कि वह शीर्ष दस में स्थान की गारंटी दे सकता है। वह एक पागल था। यह आत्महत्या थी। उन्हें विश्वास नहीं था कि दूसरे पक्ष के पास स्टोर में प्रशिक्षण के बाद ग्राहकों के पालतू जानवरों को लीग के शीर्ष दस में पहुँचाने की क्षमता है।
उनका मानना था कि अंततः इसका अंत भी उसी तरह होगा जैसे उन्होंने किया था। लीग समाप्त होने के बाद वे कुछ शीर्ष रैंकर्स को ढूंढेंगे और उनके साथ अकेले में चर्चा करेंगे, जिससे वे स्वीकार करेंगे कि उन्होंने अपने पालतू जानवरों को अपनी विशेष दुकानों में प्रशिक्षित किया है। हालांकि इसमें काफी धनराशि खर्च होगी। ऐसा विशेषकर तब होता था जब दो दुकानें एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा करती थीं। किसी तीसरे पक्ष को आमतौर पर लाभ होगा। जो प्रतियोगी उच्च रैंकिंग तक पहुंचने में कामयाब रहे, वे मूर्ख नहीं थे। वे अधिक मुआवजे की मांग करेंगे और दुकानों को जो धनराशि खर्च करनी पड़ेगी वह काफी बड़ी होगी। हालांकि यदि वे यह युद्ध जीत जाते और सारा व्यवसाय छीन लेते तो इतनी धनराशि चुकाना उनके लिए बहुत आसान होता। पर्यवेक्षक को कुछ निर्देश देने के बाद लियू युआन अपने कार्यालय में चला गया। उसने दरवाजा बंद कर दिया। उसने तुरंत अपना फोन निकाला और अपने परिवार से संपर्क किया। लियू परिवार में प्रतिभाशाली युवक भी थे। वह जानता था कि परिवार में कुछ लोग ऐसे हैं जो एलिट लीग में प्रतिस्पर्धी होंगे। एक ही परिवार से होने के कारण वह निश्चित रूप से उनसे दुकान का प्रचार करवा सकता था। जब तक उन्हें अपनी रैंकिंग मिलेगी तब तक यह उचित होगा जब उन्होंने दावा किया कि उन्होंने अपने पालतू जानवरों को अपनी दुकानों पर प्रशिक्षित किया है। हालांकि पारिवारिक कबीले के भीतर आंतरिक संघर्ष थे, उनका मानना था कि वे कुछ लोग बाहरी व्यक्ति के खतरे के खिलाफ एकजुट होंगे, अन्यथा वे कबीले के स्वामी को यह बात नहीं समझा सकेंगे। अरे, क्या यह लियू जियानक्सिन है? मैं आपका सातवां अंकल लियू हूं। कॉल चली और लियू युआन ने तुरंत कुछ छोटी सी बातचीत के साथ बातचीत शुरू की। यह नाम सुनकर कोई भी बाहरी व्यक्ति चौंक जाता। लियू जियानक्सिन पिछली एलीट लीग के शीर्ष दस लोगों में से एक थे। वह तीन साल पहले ही लोंगजियांग में मशहूर हो चुका था। कई राहगीरों को उसका नाम लेते ही उसके बारे में कुछ आभास हो जाता था। इसके अलावा लियू जियानक्सिन का बायोडाटा अद्भुत था। उन्होंने लोंगजियांग में नंबर एक एरेस अकादमी से स्नातक किया था और अपनी पीढ़ी के शीर्ष छात्रों में से एक थे। चूंकि कुछ वर्ष बीत चुके थे, लियू जियानक्सिन पहले से ही सत्ताईस वर्ष के थे। अट्ठाईस वर्ष से अधिक उम्र वालों को एलिट लीग में भाग लेने की अनुमति नहीं थी। यह लियू जियानक्सिन की आखिरी प्रतियोगिता थी। इस बार उनकी युद्ध शक्ति और भी अधिक थी। वह चैंपियनशिप जीतने वाले सबसे लोकप्रिय उम्मीदवार थे। भले ही उन्हें चैंपियनशिप जीतने की कोई उम्मीद न हो, लेकिन वह टॉप टेन में जरूर होंगे। लियू युआन को उम्मीद थी कि वह लियू जियानक्सिन को इसमें शामिल कर सकते हैं ताकि उनके पालतू जानवरों की दुकान एक साहसिक बयान देने में सक्षम हो सके। शीर्ष दस की गारंटी। वास्तव में वह और भी अधिक कट्टरपंथी हो सकता है और गारंटीकृत शीर्ष पांच का दावा कर सकता है। आखिरकार लियू जियानक्सिन के पिछले पांचवें स्थान के परिणाम और तीन साल के प्रशिक्षण के साथ वह पिछली बार से भी बदतर कैसे हो सकता है? पिछले सीजन के दो सबसे मजबूत प्रतिद्वंद्वी पहले ही आयु सीमा पार कर चुके थे और उनमें से एक उन्नत युद्ध योद्धा बनने के लिए आगे बढ़ चुका था। उन्होंने लीग द्वारा निर्धारित सीमाओं को पार कर लिया था और अब भाग नहीं ले सकते थे। इस प्रकार तीन प्रतिस्पर्धियों के बाहर हो जाने से लियू जियानक्सिन के चैंपियन बनने की उच्च संभावना थी। चाहे उसमें कितनी भी कमी क्यों न हो, फिर भी उसके पास शीर्ष तीन में प्रवेश करने का मौका था। लियू परिवार की जागीर में, एक स्वतंत्र विला के प्रांगण में, सातवें चाचा। एक लंबा युवक लापरवाही से हाथ में तलवार पकड़े हुए था। वह तलवारबाजी का अभ्यास कर रहा था। नौकर ने ही उसे फोन दिया था। इस समय वह अभी भी अपने अभ्यास से बहुत पसीना बहा रहा था। हालांकि थोड़ी देर के लिए उनकी सांसें समायोजित करने के बाद जल्द ही उनकी सांसें स्थिर हो गईं। उसकी आवाज भी शांत, संयमित और कुछ हद तक उदासीन हो गई। पालतू जानवर की दुकान। गारंटीकृत रैंकिंग। लियू जियानक्सिन ने फोन के दूसरे छोर पर बातें सुनी और धीरे धीरे भौहें सिकोड़ने लगी। जब उसने सुना कि कबीले के मालिक ने अपना आठ नर जानवर दूसरे पक्ष को उधार दे दिया है तो उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी बदल गई।